राजस्थान लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड और सेकंड की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा इस ऑनलाइन इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका जोरदार स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी श्री अशोक जी गहलोत साहब ने जो है जो Rajasthan third grade librarian vacancy की जो पाँच सौ सड़सठ पोस्टों पर घोषणा कर दी है और आपको भी पता है कि इसका जो नोटिफिकेशन है वो अधीनस्थ बोर्ड अधीनस्थ बोर्ड कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा मई के अंदर जो इसका नोटिफिकेशन आएगा और जल्द अगले नोटिफिकेशन आने के बाद जल्द अगले तीन से चार महीने में आपके एग्जाम हो सकते हैं दोस्तों। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इस वैकेंसी की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों से कहना चाहता हूं कि इस सिलेबस के हिसाब से आज हमारी पहली क्लास होने जा रही है। उस क्लास का नाम है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, पुस्तकालय वर्गीकरण। आप सोच रहे होंगे कि आज मैंने ये पहली क्लास में ये टॉपिक क्यों लिया है, क्योंकि आपको पता है कि आपका जो पुराना सिलेबस आपने देखा है वो सिलेबस भी इसी इसी समय रहेगा। मतलब आपका जो जो सिलेबस है नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, जिसके अंदर चार यूनिट है। पहला यूनिट का नाम है आपके knowledge of universe of knowledge, दूसरा है कैटलॉगिंग, तीसरा है क्लासिफिकेशन और चौथे यूनिट का नाम है सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन। तो आज हम सबसे पहले क्लासिफिकेशन, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के बारे में चर्चा कर रहे हैं। ये टॉपिक इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपने C L S, B L S और डी एल एस किया है तो प्रैक्टिकल में दो ही टॉपिक आते हैं दोस्तों, एक तो आता है क्लासिफिकेशन और दूसरा आता है कैटलॉगिंग। ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं और ये सबसे आ, याद करने में डिफिकल्ट भी माना जाता है। लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं क्योंकि आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा आपके साथ रहेगा और जब तक एग्जाम नहीं होंगे तब तक मैं आपके साथ रहूंगा। और पिछली भर्ती 2022 में भी जो 460 पदों पर थी, वो जो विद्यार्थी वो हमसे पढ़ रखे हैं उनको पता है कि एग्जाम तक मैं आपके साथ रहता हूं। और इस क्लास को शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं यही कहना चाहता हूं आपको दोस्तों कि सबसे पहले आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आप सीधा मोबाइल के प्ले स्टोर में जाइए और वहां जाकर लिखिए आप ऑनलाइन स्कूल इंडिया, एक ब्लैक कलर का लोगो आएगा, ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को डाउनलोड कीजिए। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं मैं आपको दोस्तों, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है पूरे इंडिया में सबसे बड़ा टेलीग्राम LIBRARY SCIENCE का सबसे बड़ा पूरे इंडिया का, पूरे इंडिया लेवल का LIBRARY SCIENCE का सबसे बड़ा टेलीग्राम हमारा है, जिसका नाम है O S I for library science. सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए जिसका नाम है O S I for library science. वहां पर हर एक न्यूज जो आपको दी जाती है। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम शुरुआत करते हैं। आज हमारा जो टॉपिक है जिसका नाम है पुस्तकालय वर्गीकरण। ठीक है दोस्तों, ध्यान दीजिए।
ठीक है, चलिए आज हम टॉपिक शुरू करते हैं जिसका नाम है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन को दोस्तों हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय वर्गीकरण कहते हैं। ये टीम, ये जो टॉपिक है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, चाहे वो स्टेट लेवल की हो, चाहे वो सेंट्रल लेवल की हो, चाहे वो यूजीसी नेट की हो, कोई भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहा है उस विद्यार्थी उस विद्यार्थी को ये टॉपिक पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन जिसको हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय वर्गीकरण कहते हैं। लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के अंदर हम पढ़ेंगे कि वास्तव में हमें किताबें किस, बुक्स को हम किस तरीके से क्लासिफाई करते हैं, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन होता क्या है, और इन जो है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन की किन किन लोगों ने अलग अलग परिभाषाएं दी हैं उसके बारे में हम चर्चा जरूर करेंगे। तो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर कोई कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए हम इस टॉपिक को शुरुआत करते हैं, ध्यान रखना, जिसका नाम है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। और सबसे इंपॉर्टेंट इस टॉपिक को शुरू करने से पहले जो भी आप इस क्लास को देख रहे हैं उन सबको मैं कहना चाहता हूं कि आप मेरे साथ साथ नोट्स भी बनाइए। आप नोट्स बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। सफलता का तीन ही आधार है। पहला, आप नोट्स बनाइए, नोट्स बनाने के बाद रिवीजन कीजिए और रिवीजन करने के बाद टेस्ट सीरीज दीजिए, तो आपका टॉपिक पूरा क्लियर हो जाएगा। तो मेरे साथ साथ आप अपने नोटबुक लीजिए और एक पेन लीजिए बढ़िया सा, और साथ साथ नोट्स बनाना भी शुरू कीजिए दोस्तों, क्योंकि जिंदगी में एक बार नोट्स बनाना है, सही समय पर और सही जगह पर अगर आप प्रॉपर नोट्स बना लोगे टॉपिक का, तो आपको जो है किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं रहेगा। कई बार स्टूडेंट सोचते हैं कि सर नोट्स बनाना जो है पॉसिबल नहीं होता है, एग्जाम नजदीक है, वो सिर्फ मेरे हिसाब से बहाने हैं। इसलिए आप अभी से एक रजिस्टर डालिए और रजिस्टर में जो आपका यूनिट है क्लासिफिकेशन, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन लिखिए और क्लासिफिकेशन का एक अलग अलग से रजिस्टर लिखिए ताकि आप आराम से नोट्स बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज हमारा टॉपिक जिसका नाम है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, जिसको हम हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय वर्गीकरण कहते हैं, ध्यान रखना। ठीक है, आज का हमारा टॉपिक है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, जिसका हिंदी में नाम है पुस्तकालय वर्गीकरण। नोट्स बनाते समय आप जरूर ध्यान दीजिए कौन सी लाइन पर मैं ज्यादा जो है दबाव देता हूं, जिस लाइन से सवाल बनता है वो सवाल जब पढ़ाते समय बता रहा हूं वो सवाल कहीं ना कहीं, वो क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर के पेपर में हर कंपटीशन में आता है, ध्यान रखना। ठीक है, तो देखिए लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन जो हमारा टॉपिक है, जिसको हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय वर्गीकरण, के वर्गीकरण शब्द जिसे अंग्रेजी में हम क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशन कहते हैं, ठीक है ना। हिंदी में हम वर्गीकरण कहते हैं और इंग्लिश में हम क्लासिफिकेशन कहते हैं। जो लेटिन, ध्यान रखना कौन सी भाषा, लेटिन, ध्यान रखना, जो लेटिन भाषा के क्लासिस, ध्यान रखना क्लासिस सबसे बना है। सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है आपके कौन सी भाषा है, पहले तो आपको लैंग्वेज ध्यान रखना है, कौन सी भाषा भाई, लैंग्वेज। तो लैंग्वेज कौन सी होगी आपके, लेटिन लैंग्वेज। कौन सी होगी, लेटिन लैंग्वेज। तो पहला सवाल यही बनेगा कि the word classification is derived from, कि जो ये शब्द क्लासिफिकेशन है, ये शब्द वर्गीकरण है, ये कौन सी भाषा से लिया गया है? तो ये कौन सी भाषा से लिया गया है? तो ध्यान रखना दोस्तों, ये लेटिन भाषा से लिया गया है। पहला सवाल तो ये बनेगा। दूसरा सवाल बनेगा कि लेटिन भाषा के कौन से शब्द से बना है? तो ध्यान रखना है लेटिन भाषा के कौन से शब्द है, लेटिन भाषा का शब्द है क्लासिस। क्या पड़ता है इसको, क्लासिस, ध्यान रखना ये लेटिन भाषा के क्लासिस शब्द से लिया गया है भाई। तो यहां पर दो सवाल इंपॉर्टेंट बन गए। पहला सवाल बनेगा कि क्लासिफिकेशन कौन सी भाषा से लिया गया है, तो क्लासिफिकेशन वर्ड है जो आपके ध्यान रखना है लेटिन भाषा से लिया गया। कौन सी भाषा से, लेटिन। और दूसरा सवाल बनेगा कि क्लासिफिकेशन जो है, क्लासिफिकेशन वर्ड की उत्पत्ति किस शब्द से हुई थी, लेटिन भाषा के किस शब्द से हुई थी? तो लेटिन भाषा के ध्यान रखना क्लासिस, इसको क्या पढ़ा जाता है, क्लासिस शब्द से बना है। क्लासिस शब्द का वास्तविक अर्थ होता है वर्ग। क्या होता है दोस्तों, क्लासिस शब्द का वास्तविक अर्थ क्या होता है भाई, वर्ग होता है। वर्ग का मतलब क्या हो गया, वर्ग का मतलब होता है क्लास। क्या होता है भाई, क्लास, ठीक है। और इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले प्राचीन रोम राज्य में किया गया था, ध्यान रखना। सबसे पहले जो क्लासेस जो वर्ड है या क्लास, सॉरी, सबसे पहले क्लासेस जो वर्ड है, इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले ध्यान रखना है प्राचीन रोम राज्य में किया गया था। प्राचीन रोम राज्य का मतलब होता है in the ancient Roman state, ध्यान रखना। सबसे पहले जो क्लासेस शब्द का प्रयोग रोमन स्टेट में इसका प्रयोग किया गया था, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमने टॉपिक शुरू किया था लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, पुस्तकालय वर्गीकरण। अब हम पुस्तकालय वर्गीकरण पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले पता तो होना चाहिए कि जो वर्गीकरण को इंग्लिश में क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशन कहते हैं। और क्लासिफिकेशन कौन से शब्द से लिया, कौन सी भाषा से लिया गया है, तो ध्यान रखना है लेटिन लैंग्वेज से लिया गया है। और कौन लेटिन लैंग्वेज कौन से शब्द से बना है, क्लासिस। कौन से शब्द से बना है भाई, क्लासिस शब्द से बना है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। दो क्वेश्चंस आपके यहाँ पर तैयार हो गए।
अब हम बात करते हैं इसकी परिभाषा क्या है। What is the definition of library classification. तो ध्यान दीजिए इसमें कि साधारणतः सामूहिकीकरण या वर्ग बनाने की प्रक्रिया को वर्गीकरण कहते हैं। तो वर्गीकरण किसे कहते हैं? The process of general grouping. Grouping का मतलब क्या होता है दोस्तों? सामूहिकीकरण। और मेकिंग ए क्लास, क्लास का मतलब क्या होता है? वर्ग बनाना, उसे हम क्या कहते हैं? इस प्रक्रिया को वर्गीकरण कहते हैं। अब वर्ग बनाना और सामूहिकीकरण क्या होता है कि लाइब्रेरी के अंदर बहुत सारी जो किताबें होती हैं, उन किताबों को जो पढ़ी रहती है उन किताबों को अलग-अलग वर्ग में बांटना, छंटनी करना, ध्यान रखना। क्या करना है? छंटनी करना, सॉर्ट आउट करना किताबों को, ठीक है ना भाई, किसी के आधार पर। जैसे लाइब्रेरी में जो किताबें जो सॉर्ट आउट की जाती है उनकी छटनी की जाती है सब्जेक्ट के अनुसार पर। तो छटनी करने का जो प्रोसेस होता है वो हमेशा क्या कहलाता है? वर्गीकरण कहलाता है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ध्यान रखना कि वर्गीकरण के प्रसिद्ध विद्वान जिसका नाम है एच ई ब्लिस, क्या नाम है दोस्तों? एच ई ब्लिस ने वर्गीकरण को समझाने हेतु उसके तीन चरण बताए हैं। कितने चरण बताए हैं भाई? तीन चरण बताए हैं, ध्यान रखना। चरण का मतलब होता है स्टेप्स, क्या बताया भाई? स्टेप्स, ध्यान रखना, ठीक है। तो वर्गीकरण के जो बड़े विद्वान हैं, ध्यान रखना, जिसका नाम है एच ई ब्लिस, तो एच ई ब्लिस ने जो है वर्गीकरण को समझाने के लिए, to explain the classification, classification को समझाने के लिए तीन चरण बताए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा। निम्नलिखित में से कौन से जो है विद्वान ने वर्गीकरण को समझाने के लिए तीन स्टेप बताए हैं? तो तीन स्टेप किसने बताए हैं? एच ई ब्लिस ने। कौन कौन से स्टेप है? पहला स्टेप है टू क्लास। पहला स्टेप कौन सा है दोस्तों? क्लास। क्लास का हिंदी में मीनिंग क्या होती है? क्लास का हिंदी में मीनिंग होती है विभाजन करना। दूसरा जो स्टेप, पहला स्टेप ये हो गया, दूसरा स्टेप होता है टू क्लासीफाई। क्लासीफाई का मतलब होता है वर्गीकृत करना। तीसरा स्टेप होता है क्लासिफिकेशन, जिसका हिंदी अर्थ होता है वर्गीकरण करना। क्या अर्थ होता है दोस्तों? वर्गीकरण करना अर्थ, अर्थ होता है। तो सवाल यही बनेगा कि वर्गीकरण को समझाने के लिए किस व्यक्ति ने तीन जो है चरण बताए थे? तो तीन चरण कौन से किसने बताए थे? एच ई ब्लिस ने तीन चरण बताए थे। पहला जो चरण है टू क्लास, दूसरा चरण है टू क्लासीफाई, और तीसरा जो स्टेप कौन सा है? क्लासिफिकेशन है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप की बात करते हैं। कौन सा भाई? इन द फर्स्ट स्टेप, जिसे हम हिंदी में कहते हैं पहले चरण की बात करते हैं। और जो विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं और पुस्तकालय विज्ञान के इतिहास में पहली बार जो हम, ध्यान रखना है, पहली बार जो हम जो है इस LIBRARY SCIENCE के जो जो सिलेबस को हम बाइलिंगुअल लेकर आ रहे हैं, क्योंकि बाइलिंगुअल इसलिए लेकर आ रहे हैं क्योंकि कश्मीर से लगाकर कन्याकुमारी तक जो बच्चे हमसे जुड़ चुके हैं वो चाहते हैं कि सर बाइलिंगुअल पढ़ाएं ताकि हिंदी और इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स दोनों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो। हिंदी मीडियम वाले हिंदी में आप नोट डाउन कीजिए और इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स इंग्लिश में नोट डाउन कीजिए ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ सके। ठीक है दोस्तों, तो पहले चरण में क्या हुआ, तो पहला चरण अभी हमने पढ़ा, तो पहला चरण का नाम है टू क्लास, विभाजन करना। तो, तो वर्गीकरण को समझाने के लिए तीन चरण उन्होंने बताए थे। पहला चरण में वस्तुओं को किसी समूह या वर्ग में रखने के लिए किसी समानता अथवा असमानता के आधार पर विभाजित किया जा सकता है। तो पहला चरण में क्या होता है, कोई भी वस्तु होती है LIBRARY SCIENCE के अंदर, सॉरी लाइब्रेरी के अंदर, उनको क्या करना है, किसी समूह या वर्ग में रखने के लिए किसी समानता या असमानता के आधार पर विभाजित करना। जैसे मान लीजिए आप लाइब्रेरी के अंदर लाइब्रेरियन हो, तो वहां पर हंड्रेड किताबें आपके सामने रख दी हैं, ठीक है भाई। अब उन सौ किताबों को क्या करना है, दो भागों में विभाजित करना है, अल जो है वर्ग बनाकर विभाजित करना है। चाहे भले आप उसको आकार के आधार पर विभाजित कर दो। पहले तो आप जैसे आपके सामने किताबें पढ़ी है, उन किताबों को आकार में, अगर बड़ी साइज की किताबें हैं उनको आप अलग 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 जो है वर्ग बना के कर लिखोगे, सॉरी रखोगे। दूसरा जो है छोटी साइज की जो किताबें उनको आप अलग तरीके से रखोगे। तो सबसे पहले अगर मान लो सौ किताबें आई हैं, उनको आकार के आधार पर उनको अच्छी तरीके से रख दीजिए। तो पहली बात तो क्या हो गया, समूह या वर्ग में रखने के लिए किसी समानता या असमानता के आधार पर आपको विभाजित करना है। उसके बाद है दूसरा चरण जिसको कहते हैं वर्गीकृत करना। दूसरे चरण में अनेक वस्तुओं में से उनकी किसी भी विशेषता के आधार पर वर्ग अथवा उपवर्ग की रचना कर वर्गीकृत किया जा सकता है। दूसरा स्टेप क्या है, जैसे आपने जो है साइज में बड़ी किताब है वो रख दी, छोटी किताब वो रख दी। अब आपको क्या करना है दोस्तों, वो जो किताबें पढ़ी है, अब आपको जो लाइब्रेरी के अंदर जो भी किताबें व्यवस्थित होती है वो हमेशा सब्जेक्ट के आधार पर होती है। तो उन किताबों में से सबसे पहले आप लाओगे, जैसे आप जो है सबसे पहले आप क्लासीफाई करना चाहते हो, ठीक है ना भाई, क्लासीफाई का मतलब क्या होता है, वर्गीकृत करना चाहते हो। तो लाइब्रेरी के अंदर जो भी किताबें जो होती हैं उनको हम सब्जेक्ट के आधार पर क्लासीफाई करते हैं। तो सबसे पहले आप जैसे आपके सामने मैथमेटिक्स की किताब आई तो मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स की किताब अलग रख दी आपने, साइंस वाली अलग रख दी, ज्योग्राफी भूगोल वाले अलग रख दी आपने, इंग्लिश वाले आपने अलग रख दी, ठीक है ना। तो सब्जेक्ट वाइज आपको अलग अलग वर्ग बनाकर आपको रखना होता है, ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना।
तीसरा होता है, तीसरे चरण में क्या होता है कि सभी वर्गों और उपवर्गों को किसी उद्देश्य, अभिरुचि अथवा कुछ सिद्धांतों तथा नियमों की दृष्टि में रखकर क्रमबद्ध किया जाता है। नियम का मतलब होता है रूल्स, रेगुलेशन जो है आपके, कौन सी वर्गीकरण पद्धति का आप प्रयोग करते हो। अगर आप डीडीसी का प्रयोग करते हो तो डीडीसी के आधार पर आपको रखना होता है। तो आपने पहले किताबें पढ़ी, उनको रख दिया, फिर आपने सब्जेक्ट के हिसाब से रख दिया। मान लीजिए आपके पास जैसे आपने किताब मैथमेटिक्स की रख दी और कोई मैथमेटिक्स की किताब और आपको मिल गई है, तो उसी किताब को उसी वर्ग के साथ आपको रखना होगा। मान लीजिए साइंस की और किताब मिल गई तो जहां पर आपने साइंस की किताब रखी है वो वहां पर रख दो। जैसे मान लो पहले आपको फिजिक्स की किताब मिली तो फिजिक्स वर्ग की, अब आपको बायोलॉजी, जूलॉजी किताबें मिल रही हैं, उन किताबों को भी उस जो है जो है साइंस के साथ आपको रखना होगा। उसके बाद में फिर आपको ये तय करना होगा कि आप अपनी लाइब्रेरी के अंदर कौन सी क्लासिफिकेशन स्कीम का जो है यूज कर रहे हो। अगर आप डीडीसी का यूज कर रहे हो तो डीडीसी के हिसाब से आपको फिर आगे क्लास नंबर देकर उनको सब्जेक्ट के हिसाब से व्यवस्थित करना होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये तीन स्टेप जो है एच ई ब्लिस ने दिए थे वर्गीकरण को समझाने के लिए। पहला स्टेप है टू क्लास हो गया, दूसरा स्टेप हो गया टू क्लासीफाई, तीसरा स्टेप हो गया आपके क्लासिफिकेशन। क्या हो गया दोस्तों? क्लासिफिकेशन हो गया। अब हम बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बनता है, the definition of library classification, पुस्तकालय वर्गीकरण की परिभाषा। ध्यान रखना, बहुत सारे विद्वान ने जो है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, पुस्तकालय वर्गीकरण की जो परिभाषा है, डेफिनेशंस दी है। ध्यान दीजिए, नोट, वेरी इंपॉर्टेंट नोट है कि सामान्यतः वर्गीकरण शब्द दो अर्थों में प्रयोग में लाया जाता है। अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो क्लासिफिकेशन दो तरीकों से एक लाइब्रेरी के अंदर किया जाता है। पहला तरीका है सामान्य वर्गीकरण, जिसको हम हिंदी में कहते हैं जनरल क्लासिफिकेशन, और दूसरा होता है पुस्तकालय वर्गीकरण, जिसको हम हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। अगर हम देखा जाए तो वर्गीकरण को दो अर्थों में लिया जाता है। एक तो बिल्कुल सामान्य वर्गीकरण करना, जनरल क्लासिफिकेशन करना। जनरल क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है, किताबों को जो है अलग अलग भागों में बांटकर और रख देना, वो क्या होता है, जनरल क्लासिफिकेशन होता है। और एक लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन क्या होता है, जिसके अंदर हम बिल्कुल एक वर्गीकरण पद्धति का प्रयोग करते हुए, ठीक है ना, उसका जो यूज करना होता है वो क्या होता है, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन होता है। देखिए, तो सबसे पहले हम बात करते हैं जनरल क्लासिफिकेशन के बारे में। तो सामान्य वर्गीकरण क्या होता है कि सामान्य वर्गीकरण में हम वस्तुओं एवं विचारों को एक सुनियोजित क्रम में व्यवस्थित करते हैं। सुनियोजित क्रम में व्यवस्थित करने का मतलब समझते हो, आपके पास सौ किताबें पड़ी है सभी सभी सब्जेक्ट की, आप उन किताबों को जो है अलग अलग रखना। साइंस की किताब यहाँ रख दी, मैथ्स की किताब यहाँ रख दी, ठीक है ना? अलग अलग जो है किताबों को क्लासिफाई करना, ध्यान रखना। तो सामान्य वर्गीकरण में सिर्फ़ हम केवल वस्तु और विचारों को एक सुव्यवस्थित क्रम में व्यवस्थित कर देते हैं, ठीक है? अब बात करते हैं अपन दूसरा लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। अब लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन जिसको हम हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय वर्गीकरण। तो पुस्तकालय वर्गीकरण क्या होता है? पुस्तकालय वर्गीकरण में हम प्रलेखों का वर्गीकरण करते हैं। किसका वर्गीकरण करते हैं? प्रलेखों का, डॉक्यूमेंट्स का, ठीक है ना भाई? किसका करते हैं भाई? डॉक्यूमेंट्स का वर्गीकरण करते हैं। तथा ये वर्गीकरण करते समय हमारा उद्देश्य प्रलेखों को अत्यधिक सहायक एवं स्थायी क्रम में व्यवस्थित करना होता है, ठीक है ना भाई? तो जनरल जनरल क्लासिफिकेशन में हमने सिर्फ़ किताबें लाए थे, इन किताबों को अलग अलग, चाहे वो आकार के आधार पर चाहे विषय के आधार पर अलग अलग कर देते हैं, ठीक है। लेकिन लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में हम डॉक्यूमेंट को इस तरीके से क्लासिफाई करते हैं, हमारा इस तरह से क्लासिफाई करते हैं जिसमें अत्यधिक सहायक और स्थायी क्रम में व्यवस्थित करना होता है। चाहे वो यूजर जब आता है तो यूजर को वो बुक जहाँ पर उसको मिलनी है वो वहाँ पर मिलनी चाहिए, ठीक है ना भाई। जब हम स्थायी क्रम में व्यवस्थित करना, स्थायी क्रम में व्यवस्थित करने का मतलब ये होता है कि जैसे मैथमेटिक्स है तो मैथमेटिक्स की सारी किताबें एक ही अलमारी में होनी चाहिए, ठीक है ना दोस्तों, अलमारी में होनी चाहिए वहाँ पर, चाहे वो मैथमेटिक्स में चाहे बीज गणित आए हो, बीज गणित आए चाहे कुछ भी आए, ठीक है ना भाई। मैथमेटिक्स में छोटे छोटे जो और भी जो डिविजन्स होते हैं वो है, जैसे मान लीजिए फिजिक्स के अंदर हो, चाहे केमिस्ट्री के अंदर हो, चाहे साहित्य आगे लिटरेचर की बात करते हैं। अब लिटरेचर में हिंदी लिटरेचर की अलग किताब होनी चाहिए, इंग्लिश लिटरेचर की अलग किताब होनी चाहिए, संस्कृत लिटरेचर की अलग किताब होनी चाहिए, ताकि जो है अत्यधिक सहायक और स्थायी क्रम में व्यवस्थित करना वो क्या होता है, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन होता है। और जनरल क्लासिफिकेशन में हम सिर्फ किताबों को जो है केवल वर्ग में ही रख देते हैं उनको उस हिसाब से, ठीक है दोस्तों। फिर हम बात करते हैं, अब हम जो है बहुत सारे विद्वान हैं LIBRARY SCIENCE में, उन्होंने लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन की अलग-अलग डेफिनेशन दी है, अलग-अलग परिभाषा दी है। इन परिभाषा को मैं आपको एक ट्रिक से याद कराऊँगा ताकि आपको कभी भूलो नहीं, ध्यान रखना। और ये जो परिभाषाएँ मैं आपको याद करा रहा हूँ इनमें अच्छी तरीके से ट्रिक आपको अपनानी है ताकि आपको कभी भी ये डेफिनेशन अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आराम से आपको याद आनी चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डब्ल्यू सी बी सेयर्स। और डब्ल्यू सी बी सेयर्स कौन थे? ये रंगानाथन के गुरु थे। कौन थे दोस्तों? ये रंगानाथन के टीचर थे, ध्यान रखना।
डब्ल्यू सी बी जो है, डब्ल्यू सी बी सेयर ये रंगानाथन के गुरु थे, ठीक है ना। ये लंदन में, इंग्लैंड से संबंध है इनका। जब 1924 में, ध्यान दीजिए, जब 1924 में रंगानाथन पहली बार जो है लंदन में गए थे तो वहां पर उनकी मुलाकात डब्ल्यू सी बी सेयर से होती है, ठीक है। डब्ल्यू सी बी सेयर्स रंगानाथन के गुरु का नाम है। तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स के अनुसार उन्होंने क्या कहा, फलकों पर पुस्तकों की व्यवस्था करना। फल का फलक, फल क्या होता है, फल को सेल्फ होती है। क्या होती है दोस्तों, सेल्फ होती है, ध्यान रखना। फल का, का मतलब क्या होता है, सेल्फ, ध्यान रखना। लाइब्रेरी के अंदर जो सेल्फ होती है ना, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई, फलका का मतलब होता है सेल्फ, ठीक है ना। फलकों पर पुस्तकों की व्यवस्था करना अथवा उनका इस प्रकार से चित्रण करना कि वह उनके लिए अत्यधिक सहायक सिद्ध हो जो उनका अध्ययन करते हैं। डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने यही कहा था कि किताबों को आप इस तरीके से व्यवस्थित करो सेल्फ पर, ताकि कोई भी यूजर वहां पर आता है तो, तो वो आसानी से उस किताब को ले सकता है। अब यहाँ पर इस लाइन को फोकस करना है, ठीक है ना। तो अब मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, अब इस ट्रिक को कैसे याद करेंगे। अब आपको पता है कि रंगानाथन जो है 1924 में लंदन गए थे, तो लंदन अपने गुरु के घर पे गए थे। गुरु का नाम क्या है, डब्ल्यू सी बी सेयर्स। क्या नाम है दोस्तों, डब्ल्यू सी बी सेयर्स उसका नाम है, उनका नाम है। तो जब वो घर पे गए थे तो मेहमान के रूप में गए रंगानाथन, तो उनको चाय नहीं पिलाकर जो है उनको उनके गुरु के द्वारा चाय नहीं पिलाकर जो है रंगानाथन साहब को क्या दिया था, फल दिया था। तो उन्होंने कहा भाई फल लो आप, क्या लो भाई, फल लो, ठीक है ना। तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स उनके जो गुरु थे, उनके गुरु ने कहा आप चाय नहीं पीते कोई बात नहीं, थोड़ा सा फल लीजिए आप, क्या लीजिए भाई, फल लीजिए। तो फल किसने दिए थे, रंगानाथन के गुरु ने दिए थे, डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने। तो जब भी जब भी परिभाषा के अंदर जब आ जाए फलकों पर, फलकों पर पुस्तकों की व्यवस्था करना, और अंग्रेजी में ध्यान रखना है to arrange books on shelf. क्या होता है भाई, to arrange book, books on shelf, shelf पर किताबें व्यवस्थित करना या फलकों पर व्यवस्थित करना। तो समझ लेना भाई फल किसने दिए थे, डब्ल्यू सी बी सेयर्स। तो फलकों के आधार पर ध्यान रखना ये परिभाषा डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने दी थी, ठीक है भाई। फल किसने दिए, रंगानाथन के गुरु डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने दिए। तो जब भी जब भी परिभाषा यहां से शुरू होती है फलकों पर पुस्तकों की व्यवस्था करना, तो समझ लेना ये परिभाषा डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने दी थी। दूसरी चीज ध्यान रखना, मार्गेट मान, मार्गेट मन के अनुसार ये मार्गेट जो मन जो है ये एक महिला का नाम है, ध्यान रखना। कौन है भाई, महिला। महिला का मतलब होता है फीमेल, ये फीमेल का नाम है, ठीक है ना भाई, ये चीज ध्यान रखना। तो मार्गेट मन के अनुसार मार्गेट मन ने क्या कहा कि वस्तुओं को उनकी समानता व असमानता के आधार पर व्यवस्थित करना वर्गीकरण होता है। ठीक है ना भाई? तो मार्गरेट मान एक महिला है और उन्होंने लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन की जो परिभाषा दी है कि वस्तुओं को उनकी समानता व असमानता के आधार पर, समानता असमानता का मतलब होता है सिमिलरिटीज एंड डिसिमिलरिटीज के आधार पर जो है जो है वस्तुओं को बांटना क्या कहलाता है भाई? जो है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन कहलाता है। अब मार्गरेट मान एक महिला है, महिला ने यह कहा कि भाई जब भी आप लाइब्रेरी के अंदर किताबों को बांटो या तो समानता और असमानता के आधार पर आपको बांटना है। तो समानता और असमानता की बात जो है किसने मानी है भाई? मार्गरेट मान ने मानी है, ध्यान रखना। तो समानता और असमानता की बात किसने की? ये मार्गरेट मान ने बात की और उन्होंने ही ये बात मान ली थी। तो इसने समानता और असमानता की बात किसने मानी थी? मार्गरेट मान ने मानी थी। तो समानता और असमानता की जो बात है किसने मानी? मार्गरेट मन ने मानी थी। तो ध्यान रखना, तो ये बात किसने, ये ट्रिक हो गई, ट्रिक क्या हो गई? ट्रिक ये हो गई कि भाई किसी जो है वस्तुओं को उनकी समानता और असमानता के आधार पर व्यवस्थित करना है, ये व्यवस्थित करना है किसी वस्तु को समानता और समानता और असमानता के आधार पर, ये बात किसने मान ली? मार्गरेट मान ने मान ली थी। ठीक है भाई, दूसरी ट्रिक। अब हम बात करते हैं तीसरी जो डेफिनेशन दी है वो दी थी डॉक्टर एस आर रंगनाथन के अनुसार। तो उन्होंने कहा किसी पुस्तक के विशिष्ट विशिष्ट के नाम को क्रम सूचक अंकों की अधिक अधिमान्य कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना ही पुस्तकालय वर्गीकरण होता है। तो जब भी आपको आ जाए कि भाई किसी भी जो है आ, सीरियल नंबर को या आ, कह सकते हैं सूचक अंक को, ध्यान रखना है आर्टिफिशियल लैंग्वेज, किसमें भाई? आर्टिफिशियल लैंग्वेज में अनुवाद करना, कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना है, वो हमेशा क्या होता है? पुस्तकालय वर्गीकरण होता है। तो कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना क्रम सूचक अंकों अंकों को, तो ये डेफिनेशन किसने दी थी? तो आपको ध्यान रखना एस आर रंगनाथन। तो जब भी ध्यान रखना इंग्लिश में आर्टिफिशियल लैंग्वेज, तो library classification is the translation of the specific names of book into the preferred artificial, मतलब कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना पुस्तकालय वर्गीकरण है। ये बात किसने की थी? डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने की थी। ये चीज ध्यान रखना। उसके बाद हम बात करते हैं चौथी डेफिनेशन दी थी प्रोफेसर जे एस मिल के अनुसार, साहित्य में ज्ञान की खोज में समय बचाने की यांत्रिक प्रक्रिया ही पुस्तक वर्गीकरण है। तो साहित्य के ज्ञान में समय बचाने की यांत्रिक प्रक्रिया, अब समय बचाने की बात कौन कर रहे हैं? तो ध्यान रखना यहाँ पर समय बचाने की बात कर रहे हैं प्रोफेसर साहब। तो प्रोफेसर साहब जिसका नाम है जे एस मिल, वो अपने बच्चों को कह रहे हैं कि समय बचा समय बचा लीजिए, ठीक है ना, और जो भी समय आपको मिला है उसका अच्छे तरीके से यूटिलाइज कीजिए। तो समय बचाने की बात कौन कर रहा है? प्रोफेसर जे एस मिल। तो जब भी ये परिभाषा आ जाए तो वहां ध्यान रखना, समय बचाने की बात प्रोफेसर साहब ने बच्चों को बताई थी, ये चीज ध्यान रखना। टू द सेव टाइम, ठीक है ना भाई, टू द सेव टाइम। उसके बाद हम बात करते हैं सीए कटर के अनुसार, ध्यान रखना। पांचवी अगली जो डेफिनेशन है ये लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के सीए कटर के अनुसार, अपरिवर्तन एवं समान विषयों पर लिखित पुस्तकों को एक स्थान पर इकट्ठा करने को पुस्तकालय वर्गीकरण करते हैं। अब वर्ड याद रखना, इकट्ठा, द ट में क्या साउंड आ रहा है भाई? ट, तो ट में साउंड आ रहा है कटर, तो समझ लीजिए आप इकट्ठा करना, तो ट से ध्यान रखना, इकट्ठा करना ट, तो ट से ध्यान रखना कटर याद रखना आपको। और इंग्लिश मीडियम वालों बच्चे ध्यान रखना, जब भी कलेक्शन ऑफ बुक्स आ जाए, क्या आ जाए दोस्तों? कलेक्शन, तो कलेक्शन में भी सी आ रहा है, तो सी फोर क्या हो जाएगा? कटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? सी फोर कटर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो कहने का मतलब होता है जब वहां पर सवाल आ जाएगा पुस्तकों को एक स्थान पर इकट्ठा करना, तो इकट्ठा टा से ट साउंड आ रहा है, तो ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा दी थी सी ए कटर साहब ने दी थी। तो देखिए, तो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन की जो पांच परिभाषाएं हैं, फाइव डेफिनेशन जो हमने हमने पढ़ी है, वो हमने जो ट्रिक बताई है डेफिनेशन ध्यान रखना, तो हमने वो ट्रिक बताई है, वो ट्रिक कहीं ना कहीं लागू होती नहीं होती है। तो जब भी पहली जो ट्रिक है, तो जब भी परिभाषा के अंदर ध्यान रखना समानता व असमानता, ध्यान रखना समानता व असमानता के आधार पर, ध्यान रखना सिमिलिटी और अनसिमिलिटी, समानता व असमानता के आधार पर, तो ध्यान रखना लाइब्रेरी में समानता व असमानता की बात किसने मानी थी? तो समानता व असमानता के आधार आधार पर किताबों का वर्गीकरण होना चाहिए। ये बात समानता व असमानता के आधार पर ये बात किसने मानी थी? किसने मानी थी? मार्गरेट मान ने मानी थी, ध्यान रखना। किसने मानी थी? मार्गरेट मान ने मानी थी। याद हो गई आपको, ध्यान रखना। तो समानता और असमानता की बात किसने मानी थी? मार्गरेट मान ने मानी थी। दूसरा ध्यान रखना है कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, ठीक है ना भाई, कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना। क्यों कह रहा हूं कि एस आर रंगानाथन ने कहा था कि जो है, एस आर रंगानाथन ने कहा था कि वर्गीकरण की जो भाषा है वो कृत्रिम भाषा होती है। किस किस की होती है भाई? वर्गीकरण की जो लैंग्वेज होती है वो कृत्रिम भाषा होती है। तो जब भी परिभाषा के अंदर ये आ जाए कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, तो कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना ये परिभाषा किसने दी थी? डॉक्टर एस आर रंगानाथन ने दी थी, ठीक है।
तीसरी परिभाषा है कि एक स्थान पर इकट्ठा करना, एक स्थान पर इकट्ठा करना। तो मैंने बताया था अभी इकट्ठा, इकट्ठा, टा से किसका साउंड आ रहा है? टो, तो सी ए कट्टर साहब हो जाएंगे। क्या हो जाएगा भाई? सी ए कट्टर। तो कट्टर में भी क्या आ रहा है? ट आ रहा है। तो यहां पर इकट्ठा करना, तो इकट्ठा, टा से कट्टर याद हो जाएगा। इकट्ठा करने की बात कौन करे? ये कर रहे हैं। चौथी परिभाषा है फलकों पर व्यवस्थित करना। फलकों का मतलब होता है, आपको ध्यान रखना है, व्यवस्थित, फलकों पर व्यवस्थित करना। फलकों का मतलब होता है सेल्फ। क्या होता है दोस्तों? सेल्फ। लाइब्रेरी के अंदर बहुत सारे सेल्फ होते हैं जहां पर किताबों रखा जाता है, पर फलकों पर व्यवस्थित करना। तो फल किसने दिए थे? ध्यान रखना, रंगनाथन के गुरु ने। तो गुरु का नाम क्या है? डब्ल्यू सी बी सेयर्स हो जाएगा। तो फलकों पर आधारित तो क्या हो जाएगा? डब्ल्यू सी बी सेयर्स हो जाएगा। पांचवी जो परिभाषा हमने अभी याद की थी, जिसका नाम है समय बचाने की बात, ठीक है ना भाई। तो समय को बचाना, तो जिस परिभाषा में समय बचाने की बात हो, तो समय बचाने की बात कौन करते हैं? प्रोफेसर साहब। तो प्रोफेसर जे एस मिल, ध्यान रखना, क्या नाम है? प्रोफेसर जे एस मिल के आधार पर। ठीक है दोस्तों, मुझे नहीं लगता है कि आपको इनको रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है, रटने की बिल्कुल जरूरत नहीं है आपको। अगर आप मेरे इस वीडियो को अच्छी तरीके से देखोगे एक बार दो बार, तो आपको ये परिभाषा याद करने की जरूरत नहीं। हमने बहुत ज्यादा इजी ट्रिक बताई है। तो इस ट्रिक के आधार पर जो है आपके ये लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन की जो पांचों जो परिभाषाएं हैं, ये इनमें से एक परिभाषाएं जरूर कंपटीशन एग्जाम में पूछी जा सकती है। ठीक है दोस्तों, तो मेरे साथ जरूर नोट्स बनाए आप, बिल्कुल। जब तक आप नोट्स नहीं बनोगे, बनाओगे तब तक आपको ये पता नहीं चलेगा, क्योंकि एग्जाम से पहले, एग्जाम के एक दो महीने पहले अगर आपको रिवीजन करना है तो आपको प्रॉपर नोट्स बहुत ज़्यादा जरूरी है। इसलिए बार बार, क्योंकि दोस्तों ये बात इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मैंने बहुत सारे कॉम्पिटिशन एग्जाम दिए हैं, ठीक है ना, बहुत सारे कॉम्पिटिशन एग्जाम, रिटर्न एग्जाम भी निकाले हमने, तो वहाँ, वहाँ यहाँ तक आज आपके सामने मैं पहुँचा हूँ, ठीक है ना। इसके पीछे मेरी चार साल की बहुत ज़्यादा मेहनत है, चार साल स्ट्रगल किया, लेकिन हालांकि उस समय मुझे कोई गाइड करने वाला नहीं था, लेकिन आज मैं आपको गाइड करने जा रहा हूँ, आपको मार्गदर्शन कर रहा हूँ, तो आप मेरा इस मार्गदर्शन को मानिए और एक एक चीज आपको डिटेल से पढ़ाई जाएगी बहुत सिस्टमेटिक तरीके से, ताकि आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। इसी online school India digital platform पर आपको पूरा जो है कोर्स आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, ताकि आपको एक सिस्टमेटिक तरीके से कोर्स है, ये चीज आपको है। ये अभी वीडियो है, इसी वीडियो के नीचे जो है इस इस अब ये हमारा जो क्लास है, सबसे पहले आपको क्लास मिल जाएगी, उसी क्लास के नीचे इसकी जो पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। इसी पीडीएफ के नीचे इस टॉपिक से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उसकी टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। आप तो पहले नोट्स बनाइए, रिवीजन कीजिए और इसी टॉपिक के जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे टेस्ट सीरीज के अंदर आपको मिल जाएंगे, वो भी बाइलिंगुअल, ताकि आपको कोई टॉपिक में प्रॉब्लम नहीं हो। अब हम बात करते हैं the purpose of library classification, पुस्तकालय वर्गीकरण का उद्देश्य क्या होता है भाई। पुस्तकालय वर्गीकरण का उद्देश्य क्या है, आखिरकार लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन की जरूरत क्यों पड़ी थी? तो वर्गीकरण शब्द अंग्रेजी भाषा के क्लासिफिकेशन शब्द का हिंदी अनुवाद है। बिल्कुल, अंग्रेजी में क्लासिफिकेशन कहते हैं, उसका हिंदी अनुवाद क्या होता है, वर्गीकरण होता है। पुस्तकालय वर्गीकरण का सर्वोच्च उद्देश्य पाठकों द्वारा वांछित पाठ्य सामग्री का स्थान निर्धारण करना होता है। भाई पुस्तकालय वर्गीकरण का मतलब क्या होता है कि भाई जो जो भी किताबें होती है, जो भी स्टडी मटेरियल होता है, वो एक सही स्थान पर रहेगा तो आराम से यूजर वो उसको यूज कर सकता है। और पुस्तकालय में विभिन्न प्रकार की पाठ्य सामग्री होती है। इस पाठ्य सामग्री को किसी को किसी सहायक और तर्कसंगत क्रम में व्यवस्थित करना ही पुस्तकालय वर्गीकरण का प्रमुख उद्देश्य है, जिससे कि जब वे जिससे कि जब जब भी उन सामग्री की आवश्यकता हो तो वह तुरंत उपलब्ध हो जाए। मतलब लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का मतलब यही है कि किताबों को अच्छी तरीके से क्लासिफाई क्लासिफाई करके रखा जाए सब्जेक्ट के सब्जेक्ट के अनुसार पर। और ध्यान रखना, लाइब्रेरी के अंदर कोई भी कितनी भी बड़ी लाइब्रेरी हो, लाइब्रेरी के अंदर हमेशा किताबों को व्यवस्थित किया जाता है सब्जेक्ट के आधार पर, विषय के आधार पर। साइंस की अलग से होगी, कॉमर्स की अलग से होगी, ज्योग्राफी की अलग से होगी, हिस्ट्री की अलग से होगी, शिक्षा मनोविज्ञान की अलग से होगी। तो सब्जेक्ट के आधार पर जो किताबों को व्यवस्थित किया जाता है। अब हम जो है अब आगे इस क्लासिफिकेशन से संबंधित बहुत सारी चीजें जो हम पूछते हैं, जो है परीक्षा के अंदर पूछी जाती है, जो एग्जाम के अंदर पूछी जाती है, मैंने आज इस क्लास में एक साथ ही लिख दी है ताकि आपको इधर उधर ढूंढने की जरूरत ही नहीं रहेगी। अब ये सवाल जो है ये कहीं ना कहीं इनमें से बहुत सारे जो सवाल है पुराने पेपर में आ चुके हैं। तो जब आप टेस्ट सीरीज दोगे ना, उस टेस्ट सीरीज के अंदर हर सवाल के पीछे लिखा हुआ है कि ये सवाल कौन से एग्जाम में आया है, ताकि आपको पता चल जाएगा कि ये यूजीसी नेट में सवाल आया है, या फिर ये राजस्थान सेकंड ग्रेड में आया है, या केवीएस में आया है, या फिर आपके जो है एनवीएस में आया है। तो टेस्ट सीरीज के अंदर इसी सबसे पहले वीडियो, वीडियो के नीचे आपके पीडीएफ, पीडीएफ के नीचे आपको क्या दी हुई टेस्ट सीरीज, इसी टॉपिक की टेस्ट सीरीज, जितने सवाल बनते हैं 40-50 सवाल जितने बनते हैं वो टेस्ट सीरीज दी हुई है। और हर क्वेश्चन के पीछे जो पुराने पेपर में आ चुके हैं उसका एग्जाम का नाम भी लिखा हुआ है। ये यूजीसी नेट में आया, ये आरपीसी में आया, ये केवीएस में आया, ताकि टेस्ट देते समय आपको पता चले कि अरे यार ये सवाल वहां पर पूछा गया तो कितना स्टैंडर्ड है ये। ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। तो सबसे पहले सवाल ये बनता है वर्गीकरण का पिता, तो फादर ऑफ क्लासिफिकेशन। तो वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? अरस्तु को कहा जाता है। किसे कहा जाता है दोस्तों? अरस्तु को। सवाल आएगा एग्जाम में, who is called the father of classification. तो वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? अरस्तु को कहा जाता है। लेकिन दूसरा ये सवाल बनता है आधुनिक पुस्तकालय वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? तो ध्यान रखना, आधुनिक पुस्तकालय वर्गीकरण का पिता, तो आधुनिक पुस्तकालय वर्गीकरण का पिता कहा जाता है मेलविन डीवी को। किसे कहा जाता है दोस्तों? मेलविन डीवी को कहा जाता है। अगर केवल आ जाए वर्गीकरण का पिता तो अरस्तु हो जाएगा, लेकिन आधुनिक पुस्तकालय वर्गीकरण का पिता तो हमेशा क्या हो जाएगा? मेलविन डीवी होगा, father of modern library classification. तीसरा सवाल ये बनता है कि क्लासिफिकेशन की भाषा कौन सी होती है? तो क्लासिफिकेशन की भाषा कौन सी होती है दोस्तों? दोस्तों कृत्रिम भाषा होती है। The language of the classification is an artificial language. तो कोई भी वर्गीकरण की जो भाषा होती है वो हमेशा कृत्रिम भाषा होती है। ठीक है, चौथा होता है पुस्तकालय अध्यक्षता का आधार है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। ये लाइन जो है किसके द्वारा कही गई थी? By W C B Sayers के द्वारा, बाय डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा, ध्यान रखना। तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने क्या कहा था? The foundation of the librarianship, ध्यान रखना कि लाइब्रेरियनशिप का जो आधार होता है वो क्या होता है? वो क्लासिफिकेशन होता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सवाल आता है कई बार कि द फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरियनशिप, तो लाइब्रेरियनशिप का जो फाउंडेशन क्या होता है वो होता है आपके क्लासिफिकेशन होता है। ये लाइन किसने बोली थी? डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने कहा था। तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने कहा था कि पुस्तकालय अध्यक्षता का आधार हमेशा क्या होता है? वर्गीकरण होता है। अगला सवाल है पुस्तकालय के आधार क्या होता है भाई? पुस्तकालय का आधार, ध्यान रखना। तो पुस्तकालय का आधार क्या होता है? तो ध्यान रखना पुस्तकालय का आधार होता है हमेशा ध्यान रखना किताबें। क्या होता है भाई? किताबें होता है, ध्यान रखना। किसका होता है भाई? पुस्तकालय का जो आधार है, फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरी, ध्यान रखना फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरी। तो पुस्तकालय का जो आधार होता है वो क्या होता है दोस्तों? किताबें होती है। क्या होती है दोस्तों? किताबें होती है, ध्यान रखना। और अगला जो क्वेश्चन है ध्यान रखना, अगला क्वेश्चन है वर्गीकरण का आधार, ध्यान रखना वर्गीकरण, द फाउंडेशन ऑफ क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण का आधार, वर्गीकरण का सॉरी लाइब्रेरी पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार, ठीक है ना भाई, यहां पर जोड़ देना आप पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार। ठीक है भाई, ये चीज पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार किसे कहा जाता है भाई? अंकन को कहा जाता है। अब आपको इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सवाल आ जाए पुस्तकालय के आधार, लाइब्रेरी का जो फाउंडेशन है, तो लाइब्रेरी का फाउंडेशन क्या होता है? लाइब्रेरी में रखी हुई किताबें होती है। तो दो ध्यान रखना, द फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरी, तो लाइब्रेरी का जो आधार होता है वो होती है किताबें। फिर आ जाए सवाल लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का आधार, तो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का आधार क्या होता है? वो होता है अंकन। क्या होता है दोस्तों? अंकन होता है। दो, तीसरा सवाल आता है फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरियनशिप, पुस्तकालय अध्यक्षता का आधार, तो पुस्तकालय अध्यक्षता का आधार क्या होता है दोस्तों? तो पुस्तकालय अध्यक्षता का आधार होता है आपके क्लासिफिकेशन। क्या होता है दोस्तों? क्लासिफिकेशन होता है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है दोस्तों, अगला अब हम बात करते हैं, अभी हमने लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा, क्लासिफिकेशन कौन सी भाषा से बना है, कहां से आया था। फिर हमने पढ़ा था भाई क्लासिफिकेशन को दो अर्थों में प्रयोग किया जाता है, जनरल क्लासिफिकेशन और जो है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। फिर हमने देखा कि बहुत सारे पांच विद्वान थे, उन्होंने अलग अलग क्लासिफिकेशन वर्गीकरण की क्लासिफिकेशन क्लासि लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन की अलग अलग परिभाषा दी। ठीक है ना। फिर हमने कुछ बेसिक चीजें पढ़ी, पुस्तकालय का आधार क्या होता है, किताबें होती हैं। पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार क्या होता है, अंकन होता है। ठीक है ना दोस्तों, अंकन होता है। लेकिन फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरियनशिप, पुस्तकालय अध्यक्षता का आधार कौन होता है, वो होता है क्लासिफिकेशन होता है। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब हम लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं, हम लाइब्रेरी के अंदर जो है वर्गीकरण करते हैं किताबों को, किताबों को क्लासिफाई करते हैं, तो क्लासिफाई तो हम करते हैं सब्जेक्ट के आधार पर, लेकिन सब्जेक्ट के आधार पर करते हैं, लेकिन हम हमारे लाइब्रेरी के अंदर कोई ना कोई हम एक वर्गीकरण पद्धति का प्रयोग करते हैं नहीं करते हैं, चाहे आप सीसी का प्रयोग करो, चाहे वो डीडीसी का करो, चाहे यूडीसी का प्रयोग करते हैं। ठीक है ना। तो आज हम LIBRARY SCIENCE के अंदर ये पढ़ने जा रहे हैं कि पूरी दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में कितने प्रकार की वर्गीकरण वर्गीकरण पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है। How many library classification scheme, कितनी पुस्तकालय वर्गीकरण स्कीम या पद्धतियों का प्रयोग किया जा रहा है, उनके बारे में हम बिल्कुल संक्षिप्त जान संक्षिप्त जो है हम पढ़ने जा रहे हैं, ताकि आपको पता चले कि LIBRARY SCIENCE के अंदर कितनी वर्गीकरण पद्धतियां होती हैं। There are many types of classification scheme schemes used in the world. दुनिया में अनेक प्रकार की पुस्तकालय वर्गीकरण पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है भाई, अनेक प्रकार की पुस्तकालय वर्गीकरण जो पद्धतियां हैं उनके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिए भाई, सबसे पहले वर्गीकरण पद्धति के बारे में बात करते हैं। ये हमारी वर्गीकरण पद्धति है जिसका नाम है डीडीसी। डीडीसी की फुल फॉर्म होती है ड्यूई डेसिमल क्लासिफिकेशन। क्या होती है दोस्तों? डीडीसी। तो ये ध्यान रखना आपको, ये डीडीसी विश्व की सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति है। The ओल्डेस्ट, ध्यान रखना। क्या भाई? द ओल्डेस्ट, ध्यान रखना, ठीक है ना। ओल्डेस्ट का मतलब होता है सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति। कई बार सवाल परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि वर्ल्ड के सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति कौन सी है, तो वर्ल्ड के सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति माना जाता है डीडीसी को। और डीडीसी को, डीडीसी का जो विकास है, डीडीसी का जो डेवलपमेंट है, वो डेवलपमेंट कब हुआ था? अठारह सौ छिहत्तर में हुआ था। और इस वर्गीकरण पद्धति को विकसित करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है भाई? मेलविन डीवी, ध्यान रखना। तो सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति कौन सी है? डीडीसी है। डीडीसी को जो है विकसित किया गया अठारह सौ छिहत्तर में, किसके द्वारा? मेलविन डीवी के द्वारा विकसित किया गया था। आज हमारा लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन टॉपिक है, तो हमने लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन है और लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन स्कीम्स क्या, उसके बारे में हम संक्षिप्त जानकारी पढ़ रहे हैं। लेकिन इस क्लास के बाद हम एक एक जो वर्गीकरण पद्धति है, एक एक जो क्लासिफिकेशन स्कीम है, उनको हमें बहुत ज्यादा डीपली पढ़ना है। एक एक क्लासिफिकेशन को हम डीडीसी को, बिल्कुल डीडीसी में तेईस एडिशन होते हैं, एक एक एडिशन को हम डीपली पढ़ेंगे। अभी हम क्लासिफिकेशन के बारे में चर्चा कर रहे हैं और क्लासिफिकेशन का आज पहला टॉपिक है। तो पहले टॉपिक के अंदर हम सिर्फ बेसिक चीजें पढ़ते हैं ताकि आपको पता चले कि लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन होता क्या है, उनकी किन किन लोगों ने उसकी परिभाषा दी है, वर्गीकरण के बारे में आप क्या जानते हैं उसके बारे में, ठीक है। लेकिन अगली क्लास में हम इनकी बहुत ज्यादा डीपली जो हम पढ़ेंगे एक ही क्लासिफिकेशन स्कीम को। दूसरा होता है ईसी। ईसी को हिंदी, ईसी की फुल फॉर्म होती है एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन। दूसरी वर्गीकरण पद्धति होती है एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन, जिसको डेवलप किया गया था अठारह सौ इक्यानवे में, और किसके द्वारा डेवलप किया गया था? सी ए कटर के द्वारा। तो एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन जिसका विकास, जिसका डेवलपमेंट अठारह सौ इक्यानवे में सी ए कटर के द्वारा किया गया था। तीसरी वर्गीकरण पद्धति है एलसीसी। एलसीसी को फुल फॉर्म होती है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन, ठीक है ना भाई। इसका जो डेवलपमेंट हुआ था उन्नीस सौ चार में, और किसके द्वारा? लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के द्वारा। अब लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्या है? ये अमेरिका का नेशनल लाइब्रेरी है, ध्यान रखना, national library of USA, US, ठीक है ना भाई। तो ये यूएस का क्या है? लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस। ये यूनाइटेड स्टेट का एक नेशनल लाइब्रेरी का नाम है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस, उसके द्वारा इस क्लासिफिकेशन को डेवलप किया गया था। लेकिन कई बार सवाल ये पूछा जाता है कि इस वर्गीकरण लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस वर्गीकरण, सॉरी लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन को बनाने में दो व्यक्तियों ने बहुत ज्यादा हेल्प की थी। तो दो कौन से व्यक्ति हैं? एक तो ध्यान रखना सीएम हैंसन, पहला व्यक्ति का नाम है सीएम हैंसन, और दूसरे व्यक्ति का नाम है चार्ल्स मार्टेल। क्या नाम है दोस्तों? चार्ल्स मार्टेल है, ध्यान रखना। तो परीक्षा में सवाल आता है कि सीएम हैंसन और चार्ल्स मार्टन नामक दो व्यक्ति कौन सी वर्गीकरण पद्धति से संबंध रखते हैं, तो वो वर्गीकरण ध्यान रखना लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन से संबंध रखते हैं।
चौथा जो होता है यूडीसी, यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन। चौथी वर्गीकरण पद्धति है यूडीसी, जिसको हिंदी में कहते हैं सार्वभौमिक दशमलव वर्गीकरण पद्धति। तो यूडीसी जो है, यूडीसी का जो है पब्लिकेशन, पहला जो फर्स्ट जो एडिशन आया था यूडीसी का निर्माण हुआ था 1905 में। किसके द्वारा? फिड के द्वारा। अगर मान लो पूछ ले वहां पर कोई इंस्टीट्यूट की बात करें, क्या बात करें भाई इंस्टीट्यूट की, तो सवाल यहाँ पर दो बनेंगे। अगर वहां पूछ ले कि भाई UDC was developed by, UDC को डेवलप किया गया, option A IFLA, option B ILA, option C ALA और ऑप्शन डी फिड। तो इंस्टीट्यूट के बारे में बात करें तो फिड ऑप्शन सही होगा। और अगर मान लो व्यक्ति की बात करें तो इसमें भी दो व्यक्ति है। पहले व्यक्ति का नाम है पॉल ऑटलेट और दूसरे व्यक्ति का नाम है हेनरी लो फॉन्टेन। ध्यान रखना, क्या नाम है दोस्तों? हेनरी लो फॉन्टेन होगा, ध्यान रखना। तो अगर यूडीसी के दो सवाल बनते हैं कि UDC was developed by FID, और दूसरा सवाल ये भी बन सकता है कि UDC was developed by Paul Otlet और हेनरी लो फॉन्टेन के द्वारा जो विकसित किया गया। तो व्यक्ति का नाम आ जाए तो अगर आ, प, जो है पर्सन्स का नाम आ जाए तो ये दोनों नाम हो जाएगा, ध्यान रखना। सवाल यूं भी आ सकता है कि पॉल ऑटलेट और हेनरी लो फॉन्टेन किस वर्गीकरण पद्धति से जुड़े हुए हैं, तो ध्यान रखना ये दोनों व्यक्ति यूडीसी जो है वर्गीकरण पद्धति से जुड़े हुए हैं। तीस अगला पांचवा जो वर्गीकरण पद्धति है एससी। एससी का मतलब होता है दोस्तों सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन, जिसको हिंदी में कहते हैं विषय वर्गीकरण। और विषय सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन जो कब आया था? 1906 में आया था। कब आया था दोस्तों? 1906 में आया था। 6 में इसका विकास हुआ और किसके द्वारा विकास किया गया था? जेडी ब्राउन साहब के द्वारा विकास किया गया था। और जेडी ब्राउन साहब ने एक थ्योरी दी थी, वन प्लेस थ्योरी। कौन सी थ्योरी दी थी इन्होंने? वन प्लेस थ्योरी, एक स्थान सिद्धांत भी इन्होंने प्रतिपादित किया गया था, किया था, ध्यान रखना। फिर छठा है सीसी कॉलन क्लासिफिकेशन। तो कॉलन क्लासिफिकेशन का विकास कब हुआ था? 1933 में। और किसके द्वारा विकास किया गया? एस आर रंगानाथन के द्वारा जो है कॉलन क्लासिफिकेशन का विकास हुआ था। सातवां है भाई बीसी। बीसी का फुल फॉर्म होती है बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन। तो बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन का विकास हुआ था 1935 में और किसके द्वारा किया गया? एच ई ब्लिस के द्वारा। बहुत बड़े विद्वान थे, एच ई ब्लिस के द्वारा जो है बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन का निर्माण हुआ था। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, मैं आपसे कहना चाहता हूं इनको अच्छी तरीके से नोट्स बनाएं। आप एक ही जगह पर ये सारी चीजें कहीं नहीं मिलने वाली हैं, इसलिए आपको इस सिस्टमेटिक तरीके से नोट्स बनाएं। पेन और नोटबुक अपने साथ में ले लीजिए और आज से ही नोट्स बनाकर पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं, ये बात इसलिए मेरा अधिकार है कहने के लिए कि मैंने कंपटीशन एग्जाम दिया और आप सभी लोगों के आशीर्वाद और शुभकामनाएं और ईश्वर के आशीर्वाद से अब मेरा राजस्थान थर्ड ग्रेड के अंदर सिलेक्शन हो चुका है 2018 में।
और मैं सही जगह पर ये अपने स्कूल में जॉब कर रहा हूँ मैं, और वो जो नॉलेज जो था चार सालों का वो आज मैं ऑनलाइन स्कूल इंडिया के माध्यम से आपको दे रहा हूँ। तो मैंने तो बहुत सारे कॉम्पिटिशन दिए, मुझे सफलता मिल गई है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ, मेरा ये उद्देश्य है कि आप लोग भी जल्दी सफल हो। मैंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है, लेकिन मुझे कोई गाइडेंस देने वाला नहीं था। लेकिन आज भी मैं इस इस चीज़ पे विश्वास करता हूँ, मेरा मार्गदर्शन, आपकी मेहनत और उस बा-, उसके बाद आपकी सफलता है। तो मैंने जो चार साल मेहनत की है, मैं ये चाहता हूं कि अगर आप तीन से चार महीने, मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आपको वास्तव में लाइब्रेरियन बनना है तो तीन से चार महीने सब, तीन से चार महीने तक सभी लोगों को भूल जाओ, आप अपने रिश्तेदारों को भूल जाओ, दोस्तों को भूल जाओ, और तीन से चार महीने ईमानदारी से पाँच छह घंटे अगर आप पढ़ते हो, मैं गारंटी लेता हूं कि आपका सिलेक्शन सौ परसेंट हो चुका हो जाएगा। क्योंकि ऐसा मैं कंटेंट दे रहा हूं कि आपको कहीं जाने की जरूरत ही नहीं रहेगी। आपको मैं दस किताबों से कंटेंट इकट्ठा करके आपको एक जगह दे रहा हूं ताकि आपको समय नहीं खराब हो सके। मैं आपको समय बचाने आया हूं, मैं आपको मार्गदर्शन देने के लिए आया हूं। जो गलतियां मैंने चार साल में की है, मुझे वास्तव मुझे क्यों इतना स्ट्रगल करना पड़ा, ठीक है ना। हालांकि ईश्वर ने, हालांकि किसी ने कहा है कि जो होता है वो अच्छा होता है। हालांकि 2016 का जो राजस्थान के अंदर वैकेंसी थी, मेरे मित्र हैं कमल जी कनवारिया साहब जो पुस्तकालय संघ राजस्थान के जो अध्यक्ष हैं, उनका 2016 वाले में सिलेक्शन हो गया, मैं एक सवाल से रह गया। हालांकि मान लीजिए किसी ने कहा जो होता हुआ अच्छा होता, मान लीजिए अगर मेरा उस समय सिलेक्शन हो जाता और मैं आज कहीं दूसरी जगह पर पोस्टिंग होता तो शायद मैं आज आपको पढ़ा नहीं रहा होता। तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं ईश्वर ने आ, मेरी किस्मत में, भगवान ने मेरी किस्मत ऐसी लिखी थी, उससे मैं नहीं हुआ था। केवीएस में मेरा रिटर्न एग्जाम हो गया था, उसमें भी नहीं होता, एम्स में भी नहीं हुआ था, रिटर्न एग्जाम हो गया था। अहमदाबाद हाईकोर्ट में इंटरव्यू था लेकिन गुजराती भाषा नहीं आती थी। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये ईश्वर ने मुझे चार साल पहले स्ट्रगल कराया था कि भाई सुमेर तू स्ट्रगल कर LIBRARY SCIENCE में, ठीक है, बाद में तुम्हें चार साल बाद तुम्हें तेरा सिलेक्शन हो जाएगा और तुम्हें ज्वाइनिंग तुम्हारे घर के पास मिलेगी, तुम्हें गृह जिले, गृह जिले मिलेगा, घर से पाँच किलोमीटर स्कूल मिलेगी, उसके बाद तुम्हें पढ़ाना है। तो कहीं ना कहीं जो विधाता ने लेख लिखा है और कहीं ना कहीं हमारे किस्मत में आप और मुस-, आप और जो है आपका और मेरा जो मिलन है कहीं ना कहीं लिखा हुआ था, इसलिए आज मैं आपके सामने हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इसलिए ये चीज आपको ध्यान रखना हमेशा। तो आज जो चीजें स्ट्रगल की हैं उस स्ट्रगल को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं।
उसके बाद अगली जो है लाइब्रेरी जो है पुस्तकालय वर्गीकरण पद्धति लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन स्कीम है एलबीसी। एलबीसी का नाम है लाइब्रेरी बिब्लियोग्राफिकल क्लासिफिकेशन जो है। इस वर्गीकरण का जो है विकास जो हुआ था, डेवलपमेंट हुआ था 1959 में। इसका विकास जो किया गया था लेनिन स्टेट लाइब्रेरी मास्को के द्वारा। ये एक रशियन क्लासिफिकेशन स्कीम है, तो रशियन क्लासिफिकेशन स्कीम है जिसका डेवलपमेंट उन्नीस सौ उनसाठ में लेनिन स्टेट लाइब्रेरी के द्वारा किया गया था। फिर हम बात करते हैं आरटीसी। आरटीसी की फुल फॉर्म होती है राइडर इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन है। इसकी जो विकास है वो 1961 में हुआ था। किसके द्वारा? एफ राइडर के द्वारा। एफ राइडर के द्वारा इसका विकास हुआ था। और लास्ट और दसवीं जो वर्गीकरण पद्धति है बीएसओ। बीएसओ की फुल फॉर्म होती है ब्रॉड सिस्टम ऑफ ऑर्डरिंग। क्या होती है दोस्तों? ब्रॉड सिस्टम ऑफ ऑर्डरिंग, जिसका विकास 1978 में हुआ था। फिड और यूनेस्को दोनों का ये दोनों का मिलाकर ये प्रोजेक्ट था, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। फिड और यूनेस्को दोनों का जो ये प्रोजेक्ट था, दोनों ने मिलकर इसका निर्माण किया था, ठीक है ना भाई, इसका निर्माण किया था। और कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति इससे जुड़ा हुआ है, ध्यान रखना, तो जे केट्स नाम का जो ये पर्सन है, ये जो किससे जुड़ा हुआ है, ये बीएसओ से जुड़ा हुआ है। जैसे हेनरी और लो फॉन्टेन, ध्यान दीजिए आप, ठीक है, हेनरी और लो फॉन्टेन जो यूडीसी से जुड़े हुए हैं, जैसे सीएम हैंसन और मार्टेल जो है वो एलसी से जुड़े हुए, उसी तरीके से जे कोट्स नाम का व्यक्ति है, ये भी ध्यान रखना किससे जुड़ा हुआ है भाई, ये जुड़ा हुआ है आपके बीएसओ से जुड़ा हुआ है, ठीक है दोस्तों। ये आपके 10 वर्गीकरण पद्धतियां हैं जो आपके सिलेबस में है। कोई भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करो आप, ध्यान रखना, कोई भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करो, चाहे स्टेट हो चाहे यूजीसी नेट हो, तो आपके ये 10 वर्गीकरण पद्धतियों को आपको बहुत ज़्यादा डीपली पढ़ने की जरूरत है। लेकिन आज हमारे क्लासिफ-, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का पहला टॉपिक है, इसलिए आज हम बेसिक चीजों पर चर्चा करें। आपको पता तो होना चाहिए कि आप क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं और आपको पता ही नहीं है भाई कितनी क्लासिफिकेशन स्कीम होती है, इसलिए आपको आज हमने इंट्रोड्यूस करवाया है क्लासिफिकेशन स्कीम का। अब हम बात करते हैं बेसिक टर्मोलॉजी, जो कई बार परीक्षा के अंदर पूछी जाती है, मूलभूत शब्दावली। पहला जो होता है क्लासिफायर। क्लासिफायर को हिंदी में क्या कहते हैं? वर्गीकार कहते हैं। अब वर्गीकार क्या करते हैं? जो व्यक्ति लाइब्रेरी के अंदर किताबों को क्लासिफाई करता है, किताबों को इधर रखना, किताबों को उधर रखना, उसको क्लासिफायर कहते हैं, ठीक है ना। A person who classify books in a library. एक व्यक्ति जो है लाइब्रेरी के अंदर किताबों को क्लासिफाई करता है by operating a classification system. एक व्यक्ति जो एक वर्गीकरण प्रणाली को संचालित करके पुस्तकालय में पुस्तकों का वर्गीकरण करता है, किताबों को क्लासिफाई करता है, उसको हम क्या कहते हैं? क्लासिफायर कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? क्लासिफायर करते क्लासिफायर कहते हैं। आप जब लाइब्रेरियन बन जाओगे तो आप लाइब्रेरी के अंदर जब किताबों को आप जो किताबों को सही ढंग से रखोगे आप अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, विषय के विषय के आधार पर, क्योंकि जो अरेंजमेंट होता है किताबों को लाइब्रेरी के अंदर हमेशा सब्जेक्ट के आधार पर होता है, तो सब्जेक्ट के आधार पर किताबों को रखोगे उसको आप क्लासिफायर कहते हैं। आप भी लाइब्रेरी लाइब्रेरियन के साथ साथ आप एक क्लासिफायर भी होंगे। लेकिन दूसरा जो है ये टर्मोलॉजी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हम कहते हैं क्लासिफिकेशनिस्ट। क्या कहते हैं? क्लासिफिकेशनिस्ट, जिसको हिंदी में कहते हैं वर्गाचार्य। अब वर्गाचार्य के वर्गाचार्य क्या होता है? ए पर्सन हु डिजाइन, एक व्यक्ति जो डिजाइन करता है क्लासिफिकेशन स्कीम, एक व्यक्ति जो वर्गीकरण पद्धति को तैयार करता है। ध्यान रखना, एक व्यक्ति जो एक वर्गीकरण पद्धति को तैयार करता है। वर्गीकरण पद्धति कौन सा? जैसे सीसी, सीसी को किसने तैयार किया था? रंगानाथन। तो ध्यान रखना है रंगानाथन क्या कहलाएगा? रंगानाथन कहलाता है वर्गाचार्य या फिर क्लासिफिकेशन। जैसे डीडीसी वर्गीकरण पद्धति है तो डीडीसी किसने तैयार की थी? मेलविन डीवी ने। तो मेलविन डीवी साहब क्या है? तो मेलविन डीवी साहब कहलाएंगे वर्गाचार्य या फिर कहलाएंगे क्लासिफिकेशनिस्ट कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं दोस्तों? क्लासिफिकेशनिस्ट कहलाते हैं। ये चीज ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशनिस्ट कहलाते हैं। तो जो व्यक्ति वर्गीकरण पद्धति को तैयार करता है, जैसे यूडीसी है, तो यूडीसी किसने क्या तैयार की थी? हेनरी लो फॉन्टेन। और ध्यान रखना है हेनरी लो फॉन्टेन और पॉल ऑटलेट, इन दोनों ने की थी। ये दोनों व्यक्ति क्या है? ये दोनों व्यक्ति वर्गाचार्य है। लेकिन क्लासिफायर क्या होता है? जो केवल लाइब्रेरी में किताबों को क्लासिफाई करता है वो क्लासिफायर होता है, लेकिन जो वर्गीकरण पद्धति का निर्माण करता है वो होता है वर्गाचार्य होता है। फिर हम बात करते हैं तीसरा जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्टिफिशियल लैंग्वेज। आर्टिफिशियल लैंग्वेज को हिंदी में कहते हैं कृत्रिम भाषा। तो ये क्या है? ये प्राकृतिक भाषा के विपरीत होती है। प्राकृतिक का मतलब होता है नेचुरल। ये नेचुरल भाषा के विपरीत होती है। इसे विचारों एवं तथ्यों का प्रदर्शित करने के लिए अंकों, चिन्हों एवं प्रतीकों का उपयोग किया जाता है। जिस भाषा में विभिन्न प्रकार के चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जिस भाषा में प्रतीक का प्रयोग किया जाता है, जिस भाषा में अंक का प्रयोग किया जाता है, तो वो हमेशा क्या होती है? कृत्रिम भाषा होती है। और रंगानाथन ने कहा था वर्गीकरण की भाषा क्या होती है? वो कृत्रिम भाषा होती है। तो ध्यान रखना, तो कृत्रिम भाषा के अंदर ध्यान रखना हम अंक, चिन्ह और प्रतीक का प्रयोग किया जाता है। ये चीज ध्यान रखना आपको।
फिर हम बात करते हैं आज हम पुस्तकालय वर्गीकरण की आवश्यकता। आखिरकार लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन की आवश्यकता क्यों जरूरत पड़ी? कि आधुनिक युग सूचना क्रांति का युग है और आज का समाज विभिन्न प्रकार की सूचनाएं प्राप्त करना चाहता है। इस परिप्रेक्ष्य में अनेक प्रकार के प्रलोकों की बाढ़ सी आ गई है। आखिरकार लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन जरूरत क्यों है? क्योंकि समाज का हर व्यक्ति पढ़ना चाहता है और मार्केट के अंदर इतनी सारी किताबें हैं, इतने सारे इंफॉर्मेशन सोर्स है, सूचना स्रोत है। अब उन सूचना स्रोत तो संख्या बढ़ गई है, लेकिन उन सूचना स्रोत का सही तरीके से यूजर कैसे प्रयोग कर सके, उन सूचना स्रोत को सही ढंग से क्लासिफाई करना है ताकि एक यूजर सही समय पर उस सूचना स्रोत तक पहुंच सके। ठीक है, आधुनिक युग में ज्ञान का असीमित विचार, असीमित विस्तार हो रहा है। पुस्तकालय को इन सभी प्रकार के प्रलेखों का अधिग्रहण करना पड़ता है और क्योंकि लाइब्रेरी के अंदर कितनी भी किताबें आ जाए तो लाइब्रेरी के अंदर जितनी किताबें कम होगी उतना ज़्यादा स्टूडेंट्स इंटरेस्ट नहीं लगे। तो लाइब्रेरी के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा किताबें हो, नई नई किताबें हो, नई नई एडिशन की किताबें हो, अपडेट की हुई चीज़ें हो, क्योंकि लाइब्रेरी तो क्या है, एक कलेक्शन ऑफ बुक्स, किताबों का संग्रह होता है, वहाँ पर हर तरह की किताबें होनी चाहिए। पुस्तकालय सेवाभावी संस्थाएं होती है, क्योंकि लाइब्रेरी काम क्या होता है, चाहे वहाँ पर गरीब बच्चा हो चाहे अमीर हो, हर व्यक्ति को वहाँ पर पढ़ने के लिए किताब होनी चाहिए और जो वो चाहता है वो किताब मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं एक साइंस का स्टूडेंट है साइंस की किताब मिल गई, नहीं, अगर आर्ट्स का विद्यार्थी जाता तो आर्ट्स का भी, आर्ट्स से संबंधित किताबें होनी चाहिए। अतः पुस्तकालय में संग्रहित विधि, विषय, भाषाओं की पुस्तकों के व्यवस्थापन के लिए वर्गीकरण अति आवश्यक है, आवश्यकता है, क्योंकि हर जो यूजर होता है, जो लाइब्रेरी में जाता है, हर यूजर की अलग-अलग मेंटेलिटी होती है, अलग-अलग मानसिकताएं होती है। कोई यूजर लाइब्रेरी में अपना विषय के बारे में पढ़ने के लिए जाता है, कोई यूजर जो है कहानी पढ़ने के लिए जाता है, कोई यूजर जो है डेली देश के अंदर, कंट्री के अंदर जो डेली जो अपडेट हो रही है चीज़ें उनके बारे में पढ़ना चाहते हैं। कुछ लोग जो रिसर्च करते हैं उसके बारे में और किसी टॉपिक के बारे में और ज़्यादा जानना है, उसके बारे में क्या लिखा हुआ है, कैसे लिखा हुआ है, उसको जानने के लिए लाइब्रेरी में जाना चाहता है। तो एक सही ढंग से अगर क्लासिफिकेशन होगा तो कोई भी फील्ड का, कोई भी क्षेत्र का अगर कोई यूजर आता है उस क्षेत्र के हिसाब से उसको पता चल जाएगा कि जो चीज़ मैं ढूंढना चाहता हूँ वो चीज़ इस कोने में पड़ी है या इस अलमारी के अंदर पड़ी है या इस सेल्फ के अंदर पड़ी है। वह जाएगा, उस इंफॉर्मेशन सोर्स को लेगा और अपना जो है उसको यूज करेगा। फिर एस आर रंगनाथन के बारे में बात करें, भाई एस आर रंगनाथन ने क्लासिफिकेशन, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में क्या कहा था? डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने अपनी किताब जिसका नाम है प्रोलोगेमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, क्या नाम है इस किताब का? प्रोलोगेमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। इसका फर्स्ट एडिशन कब आया था? 1937 में। सेकंड एडिशन कब आया था? उन्नीस सौ सत्तावन में। और थर्ड एडिशन कब आया था? उन्नीस सौ सड़सठ में। तो इस किताब के जो है ठीक है ना। इस किताब के तीन एडिशन आ चुके हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट किताब है प्रोलोगेमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। इसका, इस किताब का, इस बुक का फर्स्ट एडिशन आया था उन्नीस सौ सैंतीस में, सेकंड आया था उन्नीस सौ सत्तावन में और थर्ड आया था उन्नीस सौ सड़सठ में। मैं वर्गीकरण शब्द के अर्थ की विस्तृत रूप से व्यवस्था की है, ठीक है ना भाई। तो वर्गीकरण की पूरी जो जानकारी है तो एस आर रंगानाथन ने अपनी जो किताब है प्रोलोगेमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में उन्होंने वर्गीकरण शब्द की बिल्कुल पूर्ण रूप से चर्चा की थी, पूर्ण रूप से व्यवस्था की थी, ठीक है। अगला जो पॉइंट है, भौतिक पुस्तकों, सॉरी, भौतिक वस्तुओं का वर्गीकरण करते समय दो प्रक्रियाएं विभाजन एवं सामूहिकीकरण अपनाई जाती है। रंगानाथन के अनुसार अगर आप जो है किसी किताब का फिजिकल जो क्लासिफाई करते हो, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई, भौतिक वस्तुओं का वर्गीकरण करना, अगर आप किताबों का वर्गीकरण करते हो तो वर्गीकरण करते समय दो प्रोसेस अपनाया जाता है। पहला होता है विभाजन, विभाजन का मतलब होता है क्लास करना, किताबों को क्लासिफाई करना। दूसरा होता है सामूहिकरण, सामूहिकरण का मतलब होता है ग्रुपिंग, क्या है ना, ग्रुपिंग करना। जैसे मान लीजिए आपके सामने हंड्रेड किताबें पढ़ी है, सौ किताबें पढ़ी है अलग अलग विषय की, पहले तो आप उनको अलग अलग करेंगे, फिर उसके बाद जैसे आपको सबसे पहले आपके पास किताब आई है आपकी मैथ्स की, तो मैथ्स की किताब यहाँ रख दी, साइंस की किताब वहाँ रख दी, इंग्लिश की वहाँ रख दी और ज्योग्राफी की वहाँ रख दी। फिर उसके बाद आप देख रहे हो कि और मैथमेटिक्स की किताब आ गई, तो उस किताब को वहां पर रखना, मैं जहां पर मैथमेटिक्स रखी है ना वहां पर उस मैथमेटिक्स वाले ढेर में या मैथमेटिक्स वाले समूह में रखना। तो और भी जितने भी मैथमेटिक्स से संबंधित और भी किताबें आती है उसको मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स वाली किताबों के ग्रुप में रखना, और साइंस वाली और किताबें साइंस की आपको मिल जाए तो उसको साइंस वाले ग्रुप में रखना। फिर मान लीजिए इंग्लिश की और किताबें मिल जाए, अब इंग्लिश में लिटरेचर की भी होती है, ग्रामर की भी होती है, और उसके बाद जो है कॉम्पिटिशन एग्जाम की भी होती है, किसी बड़े जो है ड्रामा भी हो सकता है इंग्लिश का, ठीक है ना भाई। तो आपको इंग्लिश में जहां आपने पहले रखी है जो जितने भी इंग्लिश से संबंधित किताबें हैं उसको समूह में रखना, वो क्या होता है, समूहीकरण हो गया। पहले तो आपको सब्जेक्ट वाइज जो है विभाजन करना। देखिए पहला तो है ये विभाजन करना, क्या करना दोस्तों, विभाजन। विभाजन का मतलब समझ गए, हिस्ट्री सॉरी मैथमेटिक्स हो गई, साइंस हो गई, इंग्लिश हो गई। अब आपको मैथमेटिक्स की और भी चीजें आए, मैथमेटिक्स में भी बीज गणित और भी बहुत सारे जो है डिवीजन होते हैं, तो उससे वो किताबें अगर आपको वहां से उस ढेर में से मिलती है उन किताबों को उसी जगह पर रखना, ये क्या कहलाता है, सामूहिक सामूहिकीकरण कहलाता है।
रंगानाथन के अनुसार विभाजन का अर्थ होता है, ये वापस आ गया, देखिए विभाजन का अर्थ क्या होता है, विभाजन का मतलब होता है क्लास। क्लास का अर्थ होता है वस्तुओं को दो या दो से अधिक वर्गों में छंटनी करना। ध्यान रखना, वस्तुओं को दो या दो से अधिक वर्ग में क्या करना, किताबों को छंटनी करना होता है। जबकि समूहीकरण अतिरिक्त रूप से इन वर्गों का पूर्व निर्धारित अनुक्रम में व्यवस्थित करने की सूचित करना। जैसे सबसे पहले आपके सामने मैथमेटिक्स की आई किताब आई, तो मैथमेटिक्स की किताब आपने रख दी, लेकिन बाद में थोड़े समय के बाद और मैथमेटिक्स किताबें आ गई है, तो उसको उसी समूह में रखना, वो क्या कहलाता है भाई, समूहीकरण कहलाता है। ठीक है ना। अब हम बात करते हैं इस लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करते हैं। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने ये टॉपिक इसलिए नाम दिया है ताकि इससे संबंधित कैसा भी सवाल बन जाए वो आपके जो है इस नोट्स में, इस नोट्स से बाहर कभी नहीं जाएंगे। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि ऐसे सवाल परीक्षा के अंदर हमेशा कई बार पूछे जाते हैं। तो ध्यान रखना, अगर सवाल बन जाए पुस्तकालयों में पुस्तकों को सामान्यतः व्यवस्थित किया जाता है, अगर लाइब्रेरी के अंदर बहुत सारी किताबें आ गई हैं, उनको आप जो है किस आधार पर व्यवस्थित करोगे, तो उनको हमेशा ध्यान रखना है विषय के आधार पर व्यवस्थित किया जाता है। किसके आधार पर? विषय के आधार पर व्यवस्थित किया जाता है। विश्व के अधिकांश पुस्तकालय वर्गीकरण पद्धति का उपयोग कर रहे हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार सवाल पूछा जाता है। अभी हमने वर्ल्ड की 10 वर्गीकरण पद्धतियों के बारे में हमने परिचय करवाया आपको, 10 वर्गीकरण पद्धति डीडीसी, यूडीसी, सीसी। लेकिन अगर सवाल बना जाए, सवाल पूछा जाए कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा कौन सी वर्गीकरण पद्धति का यूज होता है, तो ध्यान रखना सबसे ज्यादा जो लाइब्रेरी के अंदर जो है, चाहे वो एकेडमिक लाइब्रेरी हो, चाहे वो पब्लिक लाइब्रेरी हो, चाहे वो स्पेशल लाइब्रेरी हो, सबसे ज्यादा दो वर्गीकरण पद्धति का प्रयोग होता है। एक तो होता है डीडीसी का और दूसरा होता है एलसीसी का। ध्यान रखना, ये सवाल परीक्षा में आ चुका है, ध्यान रखना। तो सबसे ज्यादा दो वर्गीकरण पद्धति का प्रयोग होता है, डीडीसी और एलसीसी का प्रयोग होता है। एक ये सवाल कई बार परीक्षा में पूछा जाता है ऑन्टोलॉजी, तो इस सवाल को ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, इसको आप एज इट याद कर लेना। ऑन्टोलॉजी का मतलब होता है classification of internet based document, के इंटरनेट आधारित दस्तावेज का वर्गीकरण, के इंटरनेट पे जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको कैसे क्लासिफाई कर सके, उसके लिए एक वर्ड दिया है ऑन्टोलॉजी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना, ये कई बार पूछा जाता है, तो ध्यान रखना क्लासिफिकेशन के आधार पर। तो ये चीज ध्यान रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट है कि भाई क्लासिफिकेशन ऑफ इंटरनेट जो है बेस्ट डॉक्यूमेंट्स होता है, ऑन्टोलॉजी होता है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना। फिर अगला जो पॉइंट है अकॉर्डिंग टू एनकेसी, एनकेसी का मतलब होता है नेशनल नॉलेज कमीशन, जिसको हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय ज्ञान आयोग। तो राष्ट्रीय ज्ञान आयोग के अनुसार पुस्तकालय ज्ञान का द्वार है। तो ध्यान रखना ये स्टेटमेंट किसके द्वारा दिया गया है भाई, तो ध्यान रखना किसने कहा था library is the door of knowledge. तो library is the door of knowledge मतलब पुस्तकालय ज्ञान का द्वार होता है। तो पूरा जो ज्ञान है पुस्तकालय मिलता है, पुस्तकालय ज्ञान का आधार है। ये बात किसके द्वारा कही गई थी? ये बात कही गई थी एनकेसी के द्वारा। एनकेसी का मतलब होता है नेशनल नॉलेज कमीशन। तो ध्यान रखना नेशनल नॉलेज कमीशन, जिसकी स्थापना 2005 में हुई थी। स्थापना कब हुई थी? 2005 में हुई थी। अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन जो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन क्लासिफिकेशन में भी बहुत सारे जो हैं प्रकार होते हैं, ठीक है ना भाई। Library classification, book classification, artificial classification, subject classification, ठीक है ना भाई। तो क्लासिफिकेशन मतलब वर्गीकरण के भी बहुत सारे प्रकार हैं। तो ऐसे सवाल हमेशा परीक्षा में पूछे जाते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन। आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन को हिंदी में कहते हैं कृत्रिम वर्गीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? कृत्रिम वर्गीकरण कहते हैं। अब कृत्रिम वर्गीकरण क्या होता है कि वर्गीकरण की एक योजना जो पुस्तकों की कुछ विशेषताओं पर आधारित होती है। वेरी इंपॉर्टेंट, यही आपको पढ़ना, पकड़ना है परिभाषा को। जब परीक्षा में सवाल आ जाए आपको तो समझ लेना, वर्गीकरण की योजना जो पुस्तकों पुस्तकों की कुछ विशेषताओं पर आधारित होती है। तो ध्यान रखना आपको विशेषताओं पर आधारित होती है। तो विशेषताओं पर आधारित कौन सी होती है? कृत्रिम वर्गीकरण, जो विषय वस्तु के संबंध में विश्वसनीय मार्गदर्शन प्रदान नहीं करती है, जो विषय वस्तु से संबंधित नहीं होती है, ध्यान रखना, ठीक है भाई। जो विषय वस्तु के संबंध में विश्वसनीय मार्गदर्शन प्रदान नहीं करती है वो कृत्रिम वर्गीकरण होती है, ध्यान रखना। तो कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति का एक ही तरीका है, इसमें आपको इतना ध्यान रखना है कि इसमें पुस्तकों से रखना, वर्गीकरण की योजना जो पुस्तकों की कुछ विशेषताओं पर आधारित होती है। जो ये वर्गीकरण है एक ऐसी योजना जो पुस्तकों को पुस्तकों की कुछ विशेषताओं के आधार पर आधारित होती है। तो कुछ विशेषताओं पर आधारित होती है, ये बात हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? कृत्रिम वर्गीकरण की बात कर रहे हैं। दूसरा जो होता है डेप्थ क्लासिफिकेशन। देखो कुछ विशेषताओं पर आधारित होती है तो वो तो आपको ध्यान रखना है कृत्रिम क्लासिफिकेशन होती है। अब हम बात करते हैं डेप्थ क्लासिफिकेशन क्या होती है। वेरी इंपॉर्टेंट है मैक्रो दस्तावेज। मैक्रो दस्तावेज का मतलब होता है मैक्रो डॉक्यूमेंट्स, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। मैक्रो दस्तावेज के लिए आवश्यक विस्तृत वर्गीकरण को गहराई वर्गीकरण के रूप में जाना जाता है। गहराई का मतलब होता है डेप्थ, तो ध्यान रखना है डेप्थ क्लासिफिकेशन क्या होगा, मैक्रो मैक्रो डॉक्यूमेंट ध्यान रखना। तो मैक्रो डॉक्यूमेंट के लिए जो आवश्यक जो विस्तृत वर्गीकरण होता है, डिटेल क्लासिफिकेशन होता है, ध्यान रखना। Detail classification of macro document, ध्यान रखना। Detail classification of macro document, विस्तृत वर्गीकरण के लिए जो मैक्रो दस्तावेज होता है, तो याद रखना जब भी परीक्षा में आ जाए मैक्रो दस्तावेज, तो मैक्रो दस्तावेज के लिए क्या आएगा, ध्यान रखना है डेप्थ क्लासिफिकेशन होता है। कुछ विशेषताओं पर आधारित आ जाए तो वो कृत्रिम वर्गीकरण होता है, लेकिन मैक्रो दस्तावेज आ जाए तो वो आपको डेप्थ क्लासिफिकेशन होगा। तीसरा होता है बुक क्लासिफिकेशन, जिसको हिंदी में कहते हैं पुस्तक वर्गीकरण कहते हैं। ऐसा वर्गीकरण जिसमें विषय या प्रकार या इन दोनों अथवा अन्य तार्किक क्रम के अनुसार पुस्तकों या पुस्तकालय सामग्री का संयोजन किया जाता है, वो पुस्तक वर्गीकरण कहलाता है। भाई पुस्तक वर्गीकरण में क्या होता है, या तो किताबें होती हैं या फिर पुस्तकालय जो लाइब्रेरी जो मटेरियल होता है उनका संयोजन किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं भाई, पुस्तक वर्गीकरण कहते हैं। ऐसा वर्गीकरण जिसमें विषय क्या होता है भाई, या तो विषय या प्रकार, प्रकार का मतलब होता है जैसे कह सकते हैं अपन फॉर्म, ठीक है ना, या दोनों अथवा अन्य तार्किक क्रम के अनुसार या कोई भी दूसरा लॉजिक जो होता है उसके अनुसार किताबें या किताबें सामग्री का संयोजन होता है, किताबों या फिर लाइब्रेरी मटेरियल का संयोजन होता है, वो हमेशा क्या होता है, बुक क्लासिफिकेशन होता है। तो अभी हमने तीन क्लासिफिकेशन पढ़ी है। पहली पढ़ी है दोस्तों कृत्रिम क्लासिफिकेशन, जिसको हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन, जिसमें हमेशा ध्यान रखना है जो किताबें जो होती हैं वो विशेषताओं के आधार पर होती हैं। किस पर होती है भाई, विशेषताओं के आधार, मतलब वर्गीकरण की योजना, वर्गीकरण की जो योजना जो विशेषताओं के आधार पर होती है वो होगी कृत्रिम वर्गीकरण हो गया। दूसरा हमने पढ़ा था आपके ध्यान डेप्थ क्लासिफिकेशन, तो डेप्थ में याद रखना मैक्रो दस्तावेज, ठीक है ना, मैक्रो दस्तावेज के लिए विस्तृत वर्गीकरण। तो detail classification for macro document आता है तो हमेशा क्या होगा, डेप्थ होगा। ये सवाल आए हुए आगे अभी अपन हम जो है ना एक एक सवाल का अपन क्या करेंगे, पीछे हम ऑब्जेक्टिव करवाएंगे आपको, ठीक है दोस्तों। तीसरा होता है बुक क्लासिफिकेशन। बुक क्लासिफिकेशन में हमेशा ध्यान रखना तार्किक क्रम के अनुसार किताबें या फिर पुस्तकालय जो क्या होता है भाई, पुस्तकालय जो क्या कह सकते हैं, पुस्तकालय जो मटेरियल होता है उसका संयोजन किया जाता है। क्या किया जाता है भाई, संयोजन, वो हमेशा बुक क्लासिफिकेशन होता है। फिर चौथा होता है पुस्तकालय वर्गीकरण, जो भी हमने पढ़ा है, समान या समान या समान विषय सामग्री वाले दस्तावेज के सामूहिकरण को क्या कहते हैं भाई, सामूहिकरण को लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन कहा जाता है। तो अभी हमने पढ़ा था सामूहिकरण, ग्रुपिंग जिसे कहते हैं, जो जैसे अभी हमने पढ़ा था भाई क्लासिफिकेशन दो अर्थों में होता है, एक तो होता है जनरल क्लासिफिकेशन, ठीक है ना, जिसमें सिर्फ किताबों को वर्ग में बांट देता है। एक होता है सामूहिकरण, जिसमें जो है जो आपने किताब रख दी है, जैसे मान लो पहले मैथमेटिक्स की रख दी है और कोई किताबें मैथमेटिक्स से संबंधित आ गई है, उस किताबों को पूर्व निर्धारित जो है, पूर्व निर्धारित जो आपने रखा है उसी जगह जमाना क्या होता है भाई, वर्गीकरण होता है। तो लाइब्रेरी वर्गीकरण होता है। तो ध्यान रखना है, समूहीकरण को पुस्तकालय वर्गीकरण कहा जाता है। तो समान विषय सामग्री वाले, जैसे मैथमेटिक्स आपके सामने सबसे पहले मैथमेटिक्स किताब आगे आपने रख दी मैथमेटिक्स को, और मैथमेटिक्स की किताबें आगे तो उसको वही जगह पर रखना, उसको हम कहते हैं समूहीकरण। तो समान, समान विषय वाले, ध्यान रखना, समान विषय वाले सामग्री को वाले दस्तावेज को समूहीकरण कहते हैं और उसे हम क्या कहते हैं, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन कहते हैं। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज, ध्यान रखना। फिर अब लास्ट और जो होता है वो होता है आपके विषय सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन, जिसको हम हिंदी में कहते हैं तो विषय वर्गीकरण। तो क्लासिफिकेशन पांच प्रकार के होते हैं। पहला आर्टिफिशियल, दूसरा डेप्थ क्लासिफिकेशन, तीसरा बुक क्लासिफिकेशन, चौथा लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन और पांचवा जो होता है सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन, जिसको हिंदी में कहते हैं विषय वर्गीकरण। त्वरित और आस, त्वरित और आसान पहुंच के लिए पुस्तकालय सामग्री को व्यवस्थित करने के लिए विषय वर्गीकरण सबसे संतोषजनक आधार होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट। त्वरित, त्वरित को अंग्रेजी में कहते हैं quick, quick and easy access करने के लिए। अगर आप लाइब्रेरी के अंदर जाते हो, अगर लाइब्रेरी मटेरियल को बहुत जल्द और आसान तरीके से उस, बहुत जल्दी और आसान तरीके से उस मटेरियल तक पहुंच जाते हो, तो उस समय हमेशा क्या होता है, सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन बहुत सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन होगा तो हम किसी भी मैटर को बहुत जल्दी और बहुत जो है से बहुत क्विक और इजी तरीके से हम वहां तक पहुंच सकते हैं। तो त्वरित और आसान पहुंच के लिए पुस्तकालय सामग्री को व्यवस्थित करने के लिए सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन बहुत ज्यादा आधार है, बहुत ज्यादा संतोषजनक आधार है। तो अगर कम समय में और बहुत जल्दी अगर आप इंफॉर्मेशन सोर्स तक पहुंचना है तो ये सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो हमने पांच प्रकार के क्लासिफिकेशन पढ़े। पहला पढ़ा था आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल में हमने पढ़ा था कि जो वर्गीकरण की एक योजना होती है जो विशेषताओं के आधार पर आधारित होती है, जो विशेषताओं पर आधारित होती है वो हो गया आर्टिफिशियल। फिर हमने पढ़ा था दूसरा डेप्थ। डेप्थ में हमने पढ़ा था detail classification for macro document, macro दस्तावेज के लिए विस्तृत जो है, मैक्रो मैक्रो दस्तावेज के लिए जो है विस्तृत जो वर्गीकरण होता है वो डेप्थ हो गया। फिर हमने तीसरा पढ़ा था बुक क्लासिफिकेशन। बुक में क्या होता है, किताबें जो लाइब्रेरी मटेरियल, जो लाइब्रेरी स्टडी मटेरियल होता है उनको व्यवस्थित करना जो होता है वो बुक क्लासिफिकेशन हो गया। फिर लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में हमने क्या पढ़ा, पुस्तकालय वर्गीकरण में, जिसमें समान विषय वाली जो किताबें हैं उनको सामूहिकरण, सामूहिकरण करना, वो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन हो गया। और पांचवा जो होता है सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन में, जिसमें हम त्वरित और जो है आसान पहुंच के लिए और पुस्तकालय सामग्री को ढंग से व्यवस्थित करते हैं ताकि जल्दी से पहुंच सके दोस्तों। ठीक है, ठीक है दोस्तों, ये एक छोटा सा टॉपिक था, ये आज हमारे क्लास का पहला टॉपिक है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। भाई लोग क्लासिफिकेशन शुरू कर रहे हैं तो पहले पता तो होना चाहिए कि क्लासिफिकेशन क्या होता है, कितने प्रकार होते हैं, किन लोगों ने परिभाषा दी है। तो जो हमने टॉपिक पढ़ा है उसके बारे में हम कुछ क्वेश्चंस सॉल्व आउट कर देते हैं, ध्यान दीजिए आप। पहला सवाल, पहला सवाल है वर्गीकरण की एक योजना जो पुस्तकों की कुछ विशेषताओं के आधार, विशेषताओं पर आधारित होती है। अभी मैंने पढ़ाया था, ठीक है ना, पुस्तकों की कुछ विशेषताओं पर आधारित होती है जो विषय वस्तु के संबंध में विश्वसनीय मार्गदर्शन प्रदान नहीं करती है। यह सवाल आया था दोस्तों केवीएस 2015 के अंदर। तो मैंने बताया था अभी कि भाई जो है लाइब्रेरी क्लास सॉरी क्लासिफिकेशन पांच प्रकार की पढ़ाई मैंने, ठीक है ना। तो उसमें कहा था मैंने कि वर्गीकरण की योजना जो पुस्तकों पुस्तकों की कुछ विशेषताओं पर आधारित होती है। तो पुस्तकों को पुस्तकों की कुछ विशेषताओं पर आधारित कौन सी वर्गीकरण पद्धति, कौन सा वर्गीकरण होता है? तो पुस्तकों पर आधारित होता है, वो आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन होता है। क्या होता है दोस्तों? आर्टिफिशियल। सबसे पहले मैंने बताई थी आपको, ये देखिए ये केवीएस 2015 के अंदर ये सवाल आपके पूछा गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, in libraries books are generally arranged according to. पुस्तकालय में पुस्तकों को सामान्यतः किसके अनुसार व्यवस्थित किया जाता है? पुस्तकालय में जो लाइब्रेरी के अंदर जो किताबें होती है किसके अनुसार व्यवस्थित की जाती है? तो ध्यान रखना सामान्यतः हमेशा सॉरी सामान्यतः हमेशा विषय के आधार पर ध्यान रखना। जो भी किताबें होती है उनको सब्जेक्ट के आधार पर व्यवस्थित की जाती है, ध्यान रखना। किसके आधार पर? सब्जेक्ट के आधार पर व्यवस्थित की जाती है, ठीक है। तीसरा जो क्वेश्चन है, ठीक है ना, एक जो ऑपरेटिंग वर्गीकरण प्रणाली द्वारा पुस्तकालय में पुस्तकों का वर्गीकरण करता है उसे क्या कहता है? वह व्यक्ति जो है एक लाइब्रेरी के अंदर लाइब्रेरी के अंदर किताबों का वर्गीकरण करता है उसे क्या कहते हैं? तो लाइब्रेरी के अंदर जो किताबों का वर्गीकरण करता है उसे हम क्या कहते हैं? क्लासिफायर कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? क्लासिफायर कहते हैं। मतलब एक ऑपरेटिंग वर्गीकरण पद्धति का प्रयोग करते हुए जो किताबों का वर्गीकरण करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? क्लासिफायर कहते हैं, वर्गीकार करते हैं।
One who design a classification schemes, ध्यान रखना ये आरपीएससी सेकंड ग्रेड के अंदर आया था, ध्यान रखना आरपीएससी सेकंड ग्रेड एग्जाम के अंदर आया था 2019 में। वह, वह जो एक वर्गीकरण योजना तैयार करता है, वर्गीकरण योजना का मतलब होता है वर्गीकरण पद्धति। वह व्यक्ति जो एक वर्गीकरण पद्धति, जो हमने 10 प्रकार की वर्गीकरण पद्धति पढ़ी है, डीडीसी, यूडीसी, सीसी, ठीक है ना, जो व्यक्ति वर्गीकरण पद्धति को तैयार करता है उसको अंग्रेजी में कहते हैं क्लासिफिकेशनिस्ट और हिंदी में कहते हैं वर्गाचार्य। क्या कहते हैं दोस्तों? वर्गाचार्य कहते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद है अगला क्वेश्चन है कि मैक्रो दस्तावेजों के लिए आवश्यक विस्तृत वर्गीकरण को जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभी हमने पढ़ाया था वर्गीकरण के 5 प्रकार पढ़ाए थे हमने, 5 प्रकार की वर्गीकरण होती है, ठीक है ना, जिसमें मैंने कहा था मैक्रो दस्तावेज मतलब detailed classification required for macro document. Macro दस्तावेज के लिए, मैक्रो दस्तावेज के लिए आवश्यक विस्तृत वर्गीकरण को जाना जाता है। तो मैक्रो के लिए किसे जाना जाता है भाई? डेप्थ क्लासिफिकेशन। क्या कहा जाता है भाई? डेप्थ क्लासिफिकेशन कहा जाता है। इसलिए दोस्तों ये देखिए आप केवीएस 2015 के अंदर ये सवाल आया था, आया था, ये आपके सामने है, पेपर उठा के देख लो, मैं कोई झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मैं भी जो है, पुराने पेपर को जब मैं कंटेंट लिखता हूँ तो पुराने पेपर को एनालिसिस करके ही लिखता हूँ ताकि आपको पता चले इस तरीके से सवाल पूछा जाता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ ये चीजें आपको नोट्स, जब नोट्स के अंदर ये चीजें लिखी हुई होगी तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं रहेगी, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है the word classification was derived from which Latin word, कि ये वर्गीकरण जो शब्द है लेटिन शब्द से बना है, ये लेटिन शब्द के किस लेटिन शब्द से बना है? ये आरपीएससी कॉलेज लाइब्रेरियन आई थी वैकेंसी 2016 के अंदर, उसमें ये सवाल आया था। देखो कॉलेज लाइब्रेरियन सवाल आया था कि क्लासिफिकेशन वर्ड है लेटिन भाषा के कौन से शब्द से लिया हुआ है, तो लेटिन भाषा के क्लासिस शब्द से लिया गया है, ये चीज ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है आरपीएससी कॉलेज लाइब्रेरियन 2016 के अंदर सवाल आया है कि who is called the father of modern library classifications, आधुनिक पुस्तकालय वर्गीकरण का जनक किसे कहा जाता है? देखो वर्गीकरण का जनक कहा जाता है अरस्तु को, लेकिन सवाल पूछा है पुस्तकालय वर्गीकरण के, आधुनिक पुस्तकालय वर्गीकरण का जनक किसे कहा जाता है? मेलविन डीवी साहब को कहा जाता है, मेलविन डीवी साहब को कहा जाता है, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है भाई द फाउंडेशन ऑफ क्लासिफिकेशन, ध्यान रखना the foundation of library classification, यहां पर लाइब्रेरी ऐड कर देना आप, ठीक है ना।
ठीक है, the foundation of library classification मतलब पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई सवाल। पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार किसे कहा जाता है? नोटेशन को कहा जाता है भाई, ठीक है ना। देखो पहला सवाल है लाइब्रेरी का आधार, तो लाइब्रेरी का आधार क्या होता है? तो लाइब्रेरी का आधार होता है बुक्स। क्या होता है भाई? बुक्स होता है। दूसरा सवाल बनता है लाइब्रेरियनशिप, ठीक है ना भाई। तो लाइब्रेरियनशिप का जो आधार होता है, तो लाइब्रेरियनशिप का आधार क्या होता है? क्लासिफिकेशन होता है। क्या होता है दोस्तों? क्लासिफिकेशन होता है। लेकिन सवाल आ जाए लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का आधार, तो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का जो फाउंडेशन है वो आधार होता है, वो होता है नोटेशन। क्या होता है दोस्तों? नोटेशन होता है। ये चीज ध्यान रखना आपको, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि ऐसा वर्गीकरण, ध्यान दीजिए आप, ठीक है, ऐसा वर्गीकरण जिसमें विषय या प्रकार या इन दोनों अथवा अन्य तार्किक क्रम के अनुसार पुस्तकों या पुस्तकों सामग्री का संयोजन किया जाता है। किसका किया जाता है? मैंने अभी बताया था, जिसमें तार्किक के अनुसार किताबों का या फिर लाइब्रेरी मटेरियल, मटेरियल का जो है सामग्री का संयोजन किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं भाई? बुक क्लासिफिकेशन कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? बुक क्लासिफिकेशन। ये सवाल आया था आरपीएससी के पेपर में, कॉलेज लाइब्रेरियन में आई थी वैकेंसी, उसमें ये सवाल आया था, आपके ध्यान रखना। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है ना भाई। ये इस तरीके से सवाल आते हैं आपके परीक्षा में। अब हम बात करते हैं फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरी, पुस्तकालय का आधार। अभी हमने बताया था पुस्तकालय का आधार क्या होता है, तो ध्यान रखना ये किताबें होती है पुस्तकालय का आधार। और पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार, पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार होता है नोटेशन। और लाइब्रेरियनशिप का आधार, लाइब्रेरियनशिप का आधार होता है क्लासिफिकेशन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है वर्गीकरण के तीन चरणों का विचार किसने किया था? ध्यान रखना, वर्गीकरण के तीन चरणों का विचार किसने किया था, मतलब वर्गीकरण को समझाने के लिए तीन स्टेप किसने बताए थे? तीन स्टेप बताए थे एच ई ब्लिस ने। पहला स्टेप क्या हो गया? टू क्लास। क्या हो गया? टू क्लास। दूसरा स्टेप क्या हो गया? टू क्लासीफाई। और तीसरा स्टेप क्या हो गया? क्लासिफिकेशन। क्या हो गया दोस्तों? क्लासिफिकेशन हो गया। ये चीज ध्यान रखना। तो पुस्त-, वर्गीकरण को समझाने के लिए एच ई ब्लिस के द्वारा तीन स्टेप का विचार किया गया था। हू सेड, किसने कहा था कि वस्तुओं को उनकी समानता व असमानता के आधार पर व्यवस्थित करना वर्गीकरण है? मैंने बताया था समानता व असमानता के आधार पर किसने कहा था? किसने कहा था? किसने मान लिया था कि समानता के अस-, समानता व असमानता के आधार पर वर्गीकरण होना चाहिए? ये बात किसने मान ली थी? ये किसने मान ली थी? ये मान ली थी मार्गरेट मान ने। किसके द्वारा मान ली गई थी? मार्गरेट मान के द्वारा ये परिभाषा दी गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है भाई, ये एम्स जोधपुर के अंदर आया था, बीएसओ इन क्लासिफिकेशन। अभी हमने पढ़ा था दस क्लासिफिकेशन स्कीम कि BSO in classification stand for, वर्गीकरण में बीएसओ की फुल फॉर्म क्या है? तो ध्यान रखना, वर्गीकरण में बीएसओ की फुल फॉर्म होती है ब्रॉड सिस्टम ऑफ ऑर्डरिंग। क्या होती है दोस्तों? ब्रॉड सिस्टम ऑफ ऑर्डरिंग होती है, ध्यान रखना। ठीक है ना भाई। जैसे डीडीसी की फुल फॉर्म होती है डीवे डेसिमल क्लासिफिकेशन, सीसी की कॉलन क्लासिफिकेशन, उसी तरीके से ये वर्गीकरण पद्धति होती है बीएसओ, जिसकी फुल फॉर्म होती है ब्रॉड सिस्टम ऑफ ऑर्डरिंग। इसकी जो विकास है, ये विकास किया गया था आपके उन्नीस सौ इकहत्तर में। किसमें, कब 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 हुआ था? उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों, समझ गए बात। तो अभी हमने इसके तेरह जो है, जो है तेरह जो क्वेश्चन बनाए थे, और इसके करीबन हमने चालीस क्वेश्चन बनाए हैं इस टॉपिक में से। वो आपको टेस्ट सीरीज के रूप में जो है आपको नीचे जो है, जैसे ही आप ऐप के अंदर जाओगे ना दोस्तों, तो ऐप के अंदर ध्यान रखना ये टॉपिक रहेगा लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का वीडियो, उस वीडियो के नीचे रहेगा आपका पीडीएफ, और उसी पीडीएफ के नीचे ध्यान रखना जो टॉपिक पढ़ाया है, इस टॉपिक में मैंने 40 क्वेश्चन बनाए हैं, तो 40 क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज उसी टॉपिक के नीचे रहेगी, ध्यान रखना। इसलिए उसी टॉपिक आपने सबसे पहले क्या करना है, इस पीडीएफ को खोलकर आपको नोट्स बनाना है। हिंदी मीडियम वाले हिंदी मीडियम लिखिए, इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश मीडियम लिखिए। पहले पीडीएफ से आपको नोट्स बनाना है, नोट्स बनाने के बाद फिर मेरी आपको क्लास देखनी है, जहां इंपॉर्टेंट बता रहा हूं उसको अंडरलाइन करना है। जब आप नोट्स बन गए, आपने वीडियो देख लिया, रिवीजन करना, और रिवीजन करके बिना देखा देख इसी वीडियो, वीडियो के नीचे आपके पीडीएफ और पीडीएफ के नीचे वो आपको टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। उसके बाद अब बिना देखा देख जब आप टेस्ट सीरीज दोगे, उसके बाद उसी टेस्ट सीरीज के अंदर जो सवाल इस टॉपिक में से बना रहा हूं वो सवाल अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं, और भी बहुत सारे सवाल हैं, और भी बहुत सारे सवाल जो मैंने अपने मन से बनाए हैं, वो आपके इस टॉपिक में से 40 क्वेश्चन बनाए हैं, उस 40 क्वेश्चन का टेस्ट दे दीजिए आप बिना देखा देख, ये टॉपिक आपको क्लियर हो जाएगा, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। उसके बारे में जो भी इस क्लास को देख रहे हैं, सबसे पहले हमारे इस क्लास को लाइक कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए दोस्तों। कमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आपके कमेंट है, अच्छे अच्छे कमेंट मुझे मोटिवेट करता है बहुत सारी नई चीज़ें करने के लिए। तो कमेंट जरूर कीजिए हमारे इस क्लास को, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और राजस्थान सेकंड ग्रेड थर्ड ग्रेड की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों को कहना चाहता हूँ, ये हमारे अभी 2022 की जो वैकेंसी थी 460 पदों पर, ये हमारे जो टॉपर्स हैं, सबसे जो है टॉपर्स है हमारे ये नैना सैनी, जो सबसे पहले जो है 400 में से 300 नंबर लेकर आई। बहुत सारे लोग जो हैं हमारे जुड़े हुए थे, बहुत सारे लोगों ने मेहनत की, हमारे मार्गदर्शन के मार्गदर्शन के अनुसार चले और हमारे ये जो टॉपर है इन ये सारे बहुत सारे जो है इस बार हमने राजस्थान थर्ड ग्रेड के अंदर 120 प्लस सिलेक्शन दिए हैं। और आपने जो हमारी क्लास देख ली है आपको पता चल गया होगा कि हम किस तरीके से पढ़ाते हैं, हमारा कंटेंट कैसा है। और जो भी विद्यार्थी इस क्लास से जुड़े हुए उनसे कहना चाहता हूँ, अगर आप ऑनलाइन स्कूल इंडिया से जुड़ना चाहते हो तो जो टॉपिक मैंने पढ़ाया है, जैसे आज मैंने ये टॉपिक पढ़ाया है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, वो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन यूट्यूब पर भी आप क्या कीजिए, सर्च कीजिए। जो टॉपिक मैंने पढ़ाया वो टॉपिक आप अन्य टीचर के द्वारा भी पढ़कर देख लिए, देखिए और फिर तुलना कीजिए कि कौन अच्छा पढ़ाता है, कौन बुरा पढ़ाता है। जो अच्छा पढ़ाता है, जिसकी भाषा आपको समझ में आती है, उसका तुरंत प्रभाव से कोर्स ले लीजिए, उसके साथ जुड़ जाइए आप, क्योंकि समय बहुत कम है, बाद में कुछ नहीं होगा। अभी से आप पढ़ोगे, बहुत ज़्यादा होशियार हो चुके हैं बच्चे, ऑफलाइन ऑनलाइन पढ़ने वाले बच्चे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं। और जो विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आपकी नोटिफिकेशन मई के अंदर आएगा। लोग ऐसे ऐसे लोग हैं, वैकेंसी आने से पहले कोर्स पूरा कर लेंगे, वैकेंसी आने के बाद तो वो सिर्फ रिवीजन करना रहेगा उसका। इसलिए लेट मत हो, जितना जल्दी हो सके टाइम पे आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। हमारा नया कोर्स जो है सात मार्च से हमारे इस ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप पर आ रहा है दोस्तों। तो सबसे पहले हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऑनलाइन स्कूल इंडिया को डाउनलोड कर लीजिए। ये हमारा टॉपर है ऑनलाइन स्कूल इंडिया के, ठीक है दोस्तों। तो आपको मैं ये बताना चाहता हूँ, सबसे पहले आप सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप लोगों ने कश्मीर से लगा के कन्याकुमारी तक जो LIBRARY SCIENCE के जो बच्चे जुड़े हुए उन्होंने हमसे इतना प्रेम दिया और उन्होंने हमें प्रेम भी दिया और स्नेह भी रखा। और उस स्नेह के साथ मैं आपसे वादा करता हूँ कि अब आपको जो है आज से, आज से जो है ये, आज से जो है ये मेरी प्ले पहली क्लास है, आज से जितनी भी क्लासें आएगी हम बाईलिंगुअल आपको कंटेंट देंगे और पूरा नया कंटेंट देंगे, ऐसा कंटेंट उपलब्ध कराएँगे कि आपको परीक्षा के अंदर जो है किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो आपका सिस्टम देख लिया हमने आपका। तो सबसे पहले हमारे ऐप के अंदर वीडियो रहेगा। जैसे मान लीजिए जो टॉपिक मैंने पढ़ाया, मान लीजिए लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन पढ़ाया, उसका वीडियो, वीडियो के नीचे उसका पीडीएफ और उसी पीडीएफ के अंदर इसी टॉपिक के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं टेस्ट सीरीज के रूप में आपको मिल जाएँगे। इसके बाहर आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। बस देर इस बात की है कि नोट्स जरूर बनाइए। अगर आप नोट्स बनाओगे तो परीक्षा के एग्जाम से पहले एक महीना आपके पास रिवीजन करने के लिए वो नोट्स ही काम के काम आएँगे, इसके अलावा कोई दूसरा काम नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, और अधिक जानकारी के लिए मेरे ये नंबर है, Eight nine four nine double nine two three six one, इस नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं मुझसे बात करने के लिए। ठीक है दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच. और हमारे इस क्लास को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। कई बार बच्चे मुझे कहते हैं कि सर हम तक तो आपकी क्लास पहुंचती नहीं है, इसलिए अपने दोस्तों को भी बताइए इस क्लास के बारे में, ताकि उनको भी पता चले कहीं ऐसा नहीं है कि वो गलत जगह कहीं फंस जाए। इसलिए आप जो क्लास इसको देख रहे हैं, मेरी जो क्लास देखिए, जो टॉपिक मैंने पढ़ाया है अन्य टीचर के द्वारा भी पढ़कर देखिए, जिसकी भाषा समझ में आती है, जिसका कंटेंट अच्छा लगता है, उसको जो आप जरूर ज्वाइन कीजिए। Thank you very much. इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं, उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।